कि हलो दोस्तों वेलकम् तू रोड स्टार्ट करने वाल हैं यह देबल्टे मेंस 2 हजार 15 का पेपर हम लोग अल्रेडी 2013 और 14 का पीपर कंप्लीट कर चुके हैं आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे 15 क्या एक लिए अच्छालिए क्या बोला है लेट ए इंड भी दो तो containing four and two elements respectively ठीक है मतलब कि A में हमारे पास है चार elements B में हमारे पास है दो elements then the number of subset of A cross B each having at least three elements ठीक है मतलब कि हमें subsets चाहिए A cross B के तो पहली चीज़ की A cross B अगर मैं करूंगा तो उसमें कितने elements आएंगे four into two that is eight elements आएंगे ठीक है अब जब भी हमारे पास eight elements वाला set होगा तो उसमें जो subsets आएंगे उसमें या तो zero elements होँगे या तो one two three four five six seven and eight लास्ट वाला जो यह A cross B पूरा होगा वो भी उसका subset आएगा तो इस तरह से इतने number of set वाले total subsets निकल सकते हैं और that total subsets की value क्या है two rest to n two rest to n मतलब कि two rest to eight and two rest to eight that is two five six ठीक है this is total number of subsets यह हम सबको पता है अब हमें पूछा है कि in two five six में से in two five six में से कितने ऐसे हैं जो जिन में three से जाधा elements three three से जाधा elements मतलब कि हमें three four five six seven और eight इतने वाले find करने हैं तो आप सोचिए मैं इतने सारे find करने जाऊंगा तो पूरी रात निकल जाएगी इसलिए हम simply क्या करते हैं total में से zero one और two वाले subtract कर देते हैं माइनस करते हैं ठीक है बहुत ही simple है यह तो मुझे क्या करना चाहिए और हमें यह भी बता है कि अगर total n elements है ठीक है suppose कि यहाँ पर a cross b में कितने है 8 elements है तो उसको मैं बोलता हूँ कि n elements है ठीक है suppose कि n elements है और उसमें से हमें चाहिए कि zero elements वाले subset कितने हैं तो nc0 हो जाएगे फिर अगर कोई बोले कि बहाए एक element वाले subset कितने होंगे तो nc1 हो जाएंगे फिर कोई बोले कि दो element वाले subset कितने होंगे तो nc2 हो जाएगा ठीक है यहाँ पर ही सोचके दिए कि यहां की जगा 0 8c0 8c0 मतलब की वन हां एक ही subset ऐसा होगा जिसमें कोई element नहीं होगा वह कौन सा होता है हमेशा नल सेट नल सेट हमेशा एक ही होता है इसी तरह से फिर 8c1 8c1 मतलब की 8 बट वैसी चीज़े अगर 8 element है तो आठों के आठों element अगर मैं सिंगल में लिख दो सपोज के 1 2 3 4 5 6 element है हमारे सोरी लेट से ए बी सीडी है तो ए फिर बी यह जो single elements आएंगे वैसे हमारे 8 elements हो जाएं और 8c2 कितना होता है 8c2 होता है मेरा 8 into 2 sorry 8 into 7 divided by 2 तो यह मेरा होता है 28 ठीक है तो 28 प्लस 9 that is 37 इतने 0 1 और 2 वाले होता है लेकिन हमें तो क्या find करना था 3 से ज्यादा मतलब की 256 में से मैं माइनस कर देता हूं 37 वो मुझे मिल जाता है 219 which is greater than 3 elements यह इतने ज्यादा element वाले subset होंगे 219 तो मेरा correct answer है 219 option number A I hope सब को यह question समझ में आया होगा आगे बढ़ता है हमारे next question की और जो है complex number का again a simple question थोड़ा logically सोचने का try करेंगे complex number Z said to be unimodular unimodular मतलब की उसका mode जो है वो 1 दिया है no problem suppose Z1 and Z2 are complex number such that this is a unimodular this मतलब की क्या है यह Z1 minus 2Z2 divided by 2 minus Z1 Z2 का बार यह है unimodular यह भी मुझे क्या बोला है unimodular ठीक है okay and Z2 is not unimodular मतलब की मैं लेख सकता हूँ कि mode Z2 जो है वो not equal to 1 है क्योंकि not unimodular unimodular मतलब की mode 1 होना चाहिए लेकिन यहां बोला है not unimodular चलो कोई नहीं अब मुझे find करना है की then the point Z1 lines on मतलब की ultimately जो Z1 होगा उसका equation कैसे form होगा तभी हम पता कर पाएंगे कि वो concept कौनसी जगा पर line करता है ठीक है लाई करता है अब इसको थोड़ा simply हम tackle करता है बहुत जाला इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है actually equation बहुत ही simple है इसमें आपके पास दो तरीके है मैं बोल सकता या तो आप ले सकते हो कि more Z is equal to 1 बोला है तो आप ले लो X1, Y1 और X प्लस आउट आउट है और फिर इसमें put करके value solve करो वो थोड़ा लंबा हो जाएगा इससे अच्छा है हमारे पास एक short method भी है कैसे हम पता है कि इसका mode क्या है 1 है अगर इसका मैं mode 1 ले लू इस तरह से ठ ठीक है तो जब भी किसी का mode 1 होता है तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि Z into Z bar mode Z into mode Z bar is equal to क्या होता है mode Z का whole square यही होता है यह सब को बता है ठीक है तो इसी theorem का मैं यहाँ पे use करने वाला हूँ क्योंकि मुझे पता है सामने तो 1 ही है तो 1 का square भी क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा तो मैं क्या करता हूँ देखो पहले उपर वाला जो है उसको मैं लिखता हूँ Z1 minus 2Z2 multiply with Z1 bar ठीक है बार ले लिया अब देखना multiply with Z1 bar minus 2Z2 bar ठीक है चलिए यहाँ तक सब को समझने आगा इ इसी तरह नीचे करता हूँ मैं 2 minus Z1 Z2 bar into अब मैं बार वाला लेता हूँ Z यह पूरे का बार करूंगा तो क्या हो जागा 2 minus Z1 bar into Z2 ठीक है यहाँ तक किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए सिर्फ इसको मैंने बार वाले के साथ multiply किया है यह theorem का use करके ठीक है और मैं कर सकता हूँ इसी को मैंने यह पूरा मैंने ले लिया चीक है इसको मैंने पूरा एक complex number बोल दिया और इसके मैंने multiply कर दिया इसका ही पूरा का बार तो वो इसका ही पूरा का बार हो गया यहाँ पर सामने क्या आएगा राइट-hand side में 1 into 1 आएगा 1 into 1 तो 1 ही होगा अब मैं क्या करता यह यहाँ पर चला जाएगा फिर दोनों को एक और मिरा आसर आजएगा चलिए करते हैं वो काम तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा जाडवन into z1 bar minus 2 z1 into z2 bar minus 2 z2 into z1 bar plus 4 z2 into z2 bar ठीक है मैंने इसको सिर्फ simplify किया है यह पूरे equation को simplify किया है a minus b into a c minus d करते हैं उसी तरह से simplification बहुत simple है हो जाएगा सामने 4 minus 2 z1 bar into z2 यहां पर हो जाएगा minus 2 z1 into z2 bar और यहां पर आजएगा plus z1 z1 bar z2 z2 bar ठीक है चलिए यहां तक किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए अब जैडवन into z1 bar तो वह तो क्या हो है जैडवन into z1 bar हो जाएगा गलग जैडवन जैडवन बार का मोल जैडवन का और स्कुरी लेकिन जैडवन तो क्या है यूनिट ला हह रहाह लेटाष टू बार च्छित है 4Z2 बार और यहां पर माइनस 4z1 1z1 जैडवन बार च्छित है एक सिखेंड यहां पर है 4z1 इंटूजट वार यह पूरा डिफरेंट है ठीक है भीर से लिखता हूँ मैं कोई दिक्कत नहीं नहीं है दो कि एस बन सुन हो जाएगा ना यहां पर है 2जएद वन इंटू जैड़ मार है उन्ट इंटू जैड़ बार चलो यहां पर है पूर कि यहां पर है को ये हो लेकने के बाद टू जैड़ divizi टू क्या है इन टू जेडवन बार इन्टू झेडerd eta टू बार यह पर है फ्लस लेडरण जेडवन बार जटू जटू जडिकर अब यहांर पर क्या है ध्यान से देखरा ले तो से सिल्टेड पर इन्टू जईडवेन बार seas टू पार इस ठीक है तो अब क्या हो जाएगा ध्यान से देख रहा यहाँ पर यहाँ पर बच गया जैडवन यहाँ पर मैंने वन लिखाए ठीक है वन को मैं अभी एक्चुली मुझे यहाँ पर कॉमन निकालना पड़ेगा तो वन अभी मैं नहीं लिखता हूँ वो बाद मने लिख लूगा अभी मैं इसको इसके जैसा इस नहीं कि रृखना तो में यहां पर हो जाएगा और जएडवन अजएड़न और चीक है नहीं किया है नहीं मैंने सिर्फ यहां से यह दो टर्म्स और यह दोनों टर्म्स जो कैंसल हो रहें वो कैंसल कर दिया है तो यह दोनों और यह दोनों बचें आप जादा मत सोचो यह सब को एक साइड लेके common लेता हूँ ठीक है तो पहले यहां से मैं common ले लेता हूँ z into z1 bar common तो यहां पर बचेगा 1 minus z2 into z2 bar कहां कहां से मैंने common लिया this and this इन दोनों में से common लिया ठीक है और फिर इन दोनों में से common क्या आएगा minus 4 common आएगा तो 1-z2 into z2 बार यहाँ पे भी बचेगा और is equal to आ जाएगा 0 तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा z1 z1 बार minus 4 1-z2 z2 बार is equal to 0 ठीक है अब हमें यहाँ पे clearly बोल दिया गया है कि जो z2 है यह वाला z2 is not unimodular z2 अगर unimodular होता तो यह यह क्या हो जाता यह हो जाता mode z2 का whole square अगर unimodular होता तो यह 1 हो जाता 1-1 0 हो जाता लेकिन यह unimodular नहीं है तो मतलब इसका यह पूरे term का 0 होना है impossible it can't be 0 तो 0 क्या होगा यही 0 होगा यह मतलब की z into z1 bar is equal to 4 z into z1 bar is equal to 4 और z into z1 bar is equal to 4 तो क्या है 4 भाई यह क्या है यह है circle with center 0 0 and radius 2 अज होग सबको समझ में आया होगा circle with center 0 0 and radius 2 option number 3 is my correct answer चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और यह रहा हमारा next question let alpha and beta be the roots of equation x square minus 6x minus 2 is equal to 0 ठीक है ध्यान से देखना alpha and beta are the roots of x square minus 6x minus 2 अब हमें पता है कि alpha beta root है तो addition क्या होगा alpha plus beta minus b by a minus b by a मतलब की 6 and alpha into beta is equal to c by a मतलब की minus 2 ठीक है यह मुझे पता है अभी मैंने first line ही पढ़ी है फिर मुझे बोला है an is equal to alpha rest to n minus beta rest to n और n greater than or equal to 1 then this value क्या है चलो कोई दिखकत नहीं यह value को मैं पीछे लेता हूँ यह है a10 minus 2 a8 divided by 2 a9 ठीक है अब a10 मतलब की alpha rest to 10 यहाँ पर आ जाएगा plus beta rest to 10 यहाँ पर क्या है alpha rest to 10 minus beta rest to 10 यहाँ पर minus आएगा minus beta rest to 10 minus 2 लिखने के बाद alpha rest to 8 minus beta rest to 8 और यहाँ पर आ जाएगा 2 into alpha rest to 9 minus beta rest to 9 ठीक है यहाँ तक किसी को कोई भी doubt नहीं होना चाहिए ठीक है चलिए अब मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर यहाँ पर मुझे minus 2 दिख रहा है आपको दिख रहा है minus 2 मुझे दिख रहा है ठीक है अब यह जो minus 2 है minus 2 की जगा मैं smartly यहाँ पर पूट कर दूँगा कौन सी value बता है minus 2 क्या है भाई यह minus 2 तो है alpha into beta तो minus 2 की जगा मैं put कर देता हूँ alpha beta चलिए देखके क्या होता alpha minus beta 10 minus minus 2 की जगा मैं alpha beta put करूँगा alpha rest to 8 minus beta rest to 8 divided by 2 alpha rest to 9 minus beta rest to 9 ठीक है यहीं पर लिखता हूँ अब ध्यान से देखना तो यह हो जाएगा alpha rest to 10 minus beta rest to 10 ओपन कर देता हूँ तो हो जाएगा plus alpha rest to 9 beta minus alpha beta rest to 9 divided by 2 alpha rest to 9 minus beta rest to 9 ठीक है चलिए अब क्या करता हूँ मैं यह दोनों terms साथ में लेता हूँ जिसको मैं अलग-अलग color से shade करता हूँ आपके लिए तो आपको जाला समद में आएगा जो blue से shade कर रहा हूँ तेस alpha to the power 10 और इन दोनों को simultaneously लूँगा और alpha rest to 9 common लूँगा और दूसरे बार मैं लूँगा इन दोनों को green वाल लको ठीक है चलिए तो क्या होगा देखना यहां पर हो जाएगा alpha to the power 9 common आ जाएगा अंदर बचेगा alpha minus beta sorry alpha plus beta यहां पर नीचे आ जाएगा minus beta rest to 9 common क्या बचेगा beta rest to 9 common तो यहां पर बचेगा और alpha मतलब कि again alpha plus beta बचेगा नीचे क्या है तो alpha Graph to 9 minus beta rest to 9 अब यह क्या हो जाएगा alpha rest to 9 minus beta rest to 9 into alpha plus beta divided by क्या था तो alpha 할 neural data로 9 अब यह दोनों एक दुसरे को मार डालेंगे यह दोनों एक दुसरे को मार डालेंगेL too मेरे पास बचेगा alpha plus beta by 2 this is my answer alpha plus beta मुझे दिया है भगवान ने 6 तो 6 के by 2 तो 6 भागया 3 तीन मेरा correct answer हो गया 6 divided by 2 3 is my correct answer option number 3 is my correct answer ठीक है चलेगे आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और और जिन जिन लोगों ने matrix determinant का full course देखा है फिर से बता रहा हूं उन लोगों के लिए यह सब questions तो रख दिये मेरी जो चैनल है उसमें एक अच्छी वाद में बतना चाहता हूं कि जो जो मैंने full course करवा हैं अगर आप फूल एक बार मेरे साथ बैटके pen paper लेके हर एक question solve करोगे तो आप जे डबली मेंस में वह full course वाल chapter में से आप कभी भी कोई question ऐसा नहीं होगा कि जो आपको नहीं आएगा ठीक है इसलिए मैं बोलता हूं full course देखना है बहुत ज़रूरी है कोई निंग चलो यहाँ पर बुला है A is equal to 122 21-2 A to B is a matrix satisfying A into A transpose is equal to 9 into Iota where I is 3 cross 3 identity matrix then A, B is equal to what simple है बहुत simple है हमें A और B के value find करनी है दो value चाहिए तो दो equation बनाने पड़ेगे तो मैं A into A response करूंगा is equal to 9 Iota से equate कर दूंगा दो equation बनाऊंगा दोनों को solve करूंगा A और B के value ला दूंगा ठीक है question बहुत easy है सिर्फ calculation में mistake नहीं करनी है तो यहाँ पर A क्या है 1 2 का 2 2 1 का minus 2 और A 2 का B अब इसका ही मैं transpose लिखता हूं यहाँ पर 2 1 2 का 2 2 1 का minus 2 और A 2 का B और is equal to क्या दिया है मुझे 9 Iota मतलब की 9-0-0-0-0-0-0-9 ठीक एच्छा लिए कोई दिक्कत नहीं अब कोई बच्चे क्या करते हैं सारा solve करते हैं भया नहीं नहीं सारा solve नहीं करना है थोड़ा smartly सोचो और ऐसे दो चीज़ों को solve कर दो कि जिससे आपको जिसमें A और B आते हो ठीक है तो यह कौन सा element है 1-3 element 1-3 के सामने क्या है 0 तो 0 compare कर दिया इसी दरह से मैं कोई और equation बना लेता हूं जिसमें आ रहा हो सिर्फ A या भी ठीक है तो वह कौन सा हो सकता है यहां पर कौन सा ले सकते हैं मैं ले सकता हूं जीरो खैंडन तो कि इस यहो जैगा टूए- इस यहां जाएगा इस यहां जाएगा तो 2 अब मेरे पास दो equation है, मुझे सिर्फ इसको simplify करना है, और इसमें भी 2B2 भी आ गया है, बहुत easy, सीधा 1 plus 2 कर दो, 1 plus 2 कर दिया मैंने, यहाँ पे हो गया 3A, plus 6 is equal to 0, मतलब कि A is equal to minus 2, मेरा आ गया, और अगर मैं इसको यहाँ पे put करता हूँ, is equal to minus 2, minus 2, plus 2 आ जाएगा, plus 2 set जा है, अगर कहीं पर ऐसा होता कि Z दिया होता, तीन equation चाहिए होते, तो तीन equation generate कर लेते हैं, लेकिन, सारा का सारा solve नहीं करना है, चलिए, तो minus 2, minus 1, option number 4 is my correct answer, I hope सब को समझ में आया होगा, और इसके साथ हम लेते हैं, आज का हमारा last question, वो भी है, हमारा matrix determined का, इसे लिए मैं ब अगर 10 question भी बने, तो 40 mark आप math में secure कर लोगे, ठीक है, और उसके साथ हमारी बहुत सारी series है, rank booster series है, JW advance वारी series है, पूरान वीडियो पड़े हो है, उन सब में सी भी आप देख सकते हो, कोई नहीं चलो, पहले तो ये question solve करते हैं, यहाँ पर बोला है, set of values for lambda, lambda कहा है, यहाँ है, यहाँ है, lambda, यहाँ भी है, of linear equation, clean linear equations दिये, has a non-trivial solution, जैसे ही मुझे यह word दिखता है, non-trivial solution, जैसे ही मुझे यह word दिखता है, मैं कर देता हूँ, determinant is equal to 0, अगर determinant is equal to 0 होता है, तभी मुझे non-trivial solution मिलता है, तो मैं कहा करता हूँ, पहले इसको थोड़ा simplify करता हूँ, x1 x2 x3 ना तो उसको उससाइड ले जाना पड़ेगा तो यह हो जाएगा x1 2 minus lambda minus 2x2 plus x3 is equal to 0 actually these are homogeneous equations ठीक है इसी तरह से यहाँ x2 है तो यह हो जाएगा 2x1 minus x2 यहाँ पे अंदर क्या आजाएगा plus x2 लेता हूँ चलो कोई नहीं यहाँ पे आजाएगा minus lambda minus 3 और यहाँ पे आजाएगा plus 2x3 is equal to 0 और यहाँ पे last वाला equation minus x1 plus 2x2 minus lambda x3 is equal to 0 homogeneous equation है homogeneous में अगर non trivial चाहिए तो determinant coefficients का क्या होना चाहिए 0 determinants क्या है यहाँ पे 2 minus lambda minus 2 1 सामने है is equal to 0 लग देता हूँ ठीक है 2 minus lambda minus 2 और 1 फिर यहाँ पे है 2 minus lambda minus 3 2 minus 1 2 minus lambda ठीक है अब मुझे इसको solve कर रहा है देखो अब जी डबली मेंस की पेपर solve कर रहा है तो इसका solve कैसे करना है वो में नहीं दिखाऊंगा ठीक है आपको at least यह question जो solve करना आना चाहिए तो अगर आप इसको solve करते हो तो आपको answer मिल जाएगा lambda is equal to 1,1,3 मतलब की 3 values आ सब्सक्राइब है लेकिन एक्चुली यह repeated sets है तो मतलब की हमारा आएगा content two elements two elements ही आएगा तो answer आजाएगा हमारा three option number three इसको solve करना है वो आप सोचना ठीक है बहुत बड़ी चीज नहीं है solve करना सिर्फ आप थोड़ा direct solve करना जाओगे तो भी answer आजाएगा लेकिन मैं number of integers greater than 6000 ठीक है मतलब की 6000 से बड़े number can be formed using the digits three five six seven eight without repetition without repetition तीन पांच छे साथ और आठ इन सब का यूज करके हम कितने 6000 से ज्यादा वाले number बना सकते है तो पहली चीज कि हम बात करें पांच डिजिट है यहाँ पे तो अगर मुझे 6000 से ज्यादा के number बनाने है तो but obviously चीज है कि अगर चार डिजिट के number मैं सोचूं तो यह जो place है यहाँ पे या तो आ सकता है 6 या तो आ सकत है 8 यह 3 आ सकते हैं इनमें से कोई एक आ सकता है तो यहाँ पर मैं 30 मैं से कोई भी एक आ सकता है और अब without repetition बोला अब मेरे पास कितने बजें चार नंबर बचें अब मेरे पास चार नंबर बच गए ठीक है सपोज कि पहले मैंने 6 ले लिया अब मेरे पास कोई भी चार कर रहा हूं सपोस्कि यहां पर चार में से कोई भी एक ले सकता हूं यहां तीन में से कोई भी एक और यहां दो में से कोई भी ठीक है यह आ गया और इन सबको भी मैं एक दूसरे के साथ यहां पर इंटर्चेंज भी कर सकता हूं ठीक है तो उसकी लिए मैं जो 3 digits बचे हैं, उसमें मैं 4 मैं से कोई भी 3 digit ले सकता हूँ, और उनको भी मैं multiply करूँगा 3 factorial के साथ, क्योंकि मैं इन सब को एक दूसरे के साथ exchange भी कर सकता हूँ, इन 3ों को, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरे लिए 3 into 4C3 कितना होगा, 4C3 मतलब 4 into 3, ठीक है, मतलब कि, ये हो जाएगा मेरा 72, ठीक है, 4C3 कितना होता है, 4C3, 4 into, एक सेगन, 3 factorial 6 होता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरा 72, ओके, चलिए, तो ये हमारा आगया 72, लेकिन, ये क्या आया है, प्सु, स्री, ये हमारा आया है, 4 digit के नंबर्स आया है, लेकिन, हमारे पास तो टोटा 5 digits है, और 5 digits के कोई भी नंबर ले लो आप, ठीक है, 5 digits के कोई भी नंबर ले लो, वो तो 6000 से बड़े ही होने, तो मतलब कि 5 digits के अगर नंबर मैं सोचू, ठीक है, तो यहां 5 में से किसी एक को भी मैं रख सकता हूँ, बाकि ये 4, फिर 3, फिर 2, और फिर एक, मतलब कि 5 factorial तरीके से मैं रेंज कर सकता हूँ, मतलब कि 120, ठीक है, तो 5 digits के नंबर बन जाएंगे 120, विदाउट रिपिटेशन, तो 72 plus 120, that is, 192 is my final answer, इतने नंबर बनेंगे, जो की होंगे 6000, 6000 से ज्यादा, 600 से ज्यादा, इतने 192, ठीक है, चलिए, simple question दाइए, next, आगे बढ़ते हैं हमारे, ओके, this question, यह अगर आप लोगोंने मेरा JWMains Rank Booster Series देखा है, उसमें मैंने ये question बहुत ही अच्छे से explain किया है, यहाँ पर हमें बूला है, sum of coefficients of integral powers of x in the binomial expansion, ठीक है, तो पहले ये है, 1-2 root x to the power 50, ज्यान से दिखना है, 1-2 root x to the power 50, अगर मैं इसका expansion करता हूँ, तो मुझे मिलता है, 50C0, ठीक है, फिर आ जाता है मेरा minus 50C1, 2 root x to the power 1, फिर प्लस आ जाता है, 50C2, 2 root x to the power square, फिर प्लस, up to up to इस तरह से जाएगा, 50C, 50, 2 root x to the power 50, इस तरह से आएगा चीक है, अब इसमें बोला है मुझे कि integers power, तो integer power के लिए क्या क्या आ सकता है, एक तो यह आएगा, यह आएगा, यह आएगा, मतलब कि जो odd terms है, negative वाले, वो सारे cancel out हो जाते हैं इसमें, जो odd terms है, यहाँ पर देखो, root x आ रहा है, किसी तरह से आगर root x का cube आएगा, मतलब कि x is to 3 by 2 आएगा, तो वो भी integer नहीं होगा, तो negative terms इसमें cancel हो जाते हैं, तो आप सबको पता होना चाहिए, कि जब भी हमें negative terms cancel करना होता है, तब हम क्या करते हैं, same equation, लेकिन बीच में plus लिखते हैं, और फिर उन दोनों series का addition करते हैं, this is generalized approach, किस तरह से, कि अगर मैं लिखूं, कि 1 plus 2 root x to the power 50, अगर मैं यह लिखता हूँ, चीक है, तो यह क्या हो जाएगा, 50C0, प्लस आजाएगा, 50C1, 2 root x, same equation आएगा, चीक है, लेकिन हर जगा, हर sign यहाँ पर प्लस आजाएगी, बस, 50C2, 2 root x, का whole square, plus up to up to up to plus मैं लिखता जाओंगा, 50C50, 2 root x to the power 50, यह आजाएगा, चीक है, तो अगर हम इन दोनों का addition करते हैं, तो यह दोनों terms निकल जाते हैं, और हमारे पास ultimately बचता है यह वाले terms, चीक है, मतलब कि जो integer power है, तो यही approach यहाँ पर follow होता है, चीक है, तो हमें क्या बोला है कि coefficient, जो binomial expansion है, उसके coefficients का addition चाहिए, तो हमें यहाँ पर x, x भी नहीं चाहिए, तो हम क्या करते हैं, x की जगा सिर्फ रख देता है, 1, x की जगा 1 रख देता हूं में हर जगा, तो सिर्फ मुझे coefficient मिल जाते हैं, बहुत ही simple method है, तो मतलब कि, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, कि जो, यह है, 1-2, root x to the power 50, प्लस, 1-2, root x to the power 50, divided by 2, यह मुझे ही देता है, coefficients का summation, कैसे, फिर से बता दे रहा हूं, अगर मैं इन दोनों का summation करूँगा, तब क्या होगा, देखो, यह negative terms, एक दूसरे को मार डालेंगे, और जो positive terms है, वो 2 से multiply होंगे, तो इसलिए मैंने divide भी 2 कर दिया, तो यह मुझे ultimately क्या देगा, coefficients, चीक है, और उसमें भी मुझे क्या रखना है, यह मुझे क्या देगा, यह देगा, 50C0, प्लस, 50C2, इंटू, टू, रूट, एक्स, का पावर, स्वेर, प्लस, अप्टू, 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 50C50, टू, रूट, एक्स, का पावर, 50, यह मुझे, यह चीज़ देगा, चीक है, अब मुझे, सिर्फ, इसका coefficients का 50C0, प्लस, 50C2, इंटू, प्लस, अप्टू, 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 आएगा, प्लस, 50C50, टू, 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 पावर, 50, यह होगया, coefficient का एडिशन, यहां पर भी 1 रखता हूं, तो, 1-2, माइनस, 1, माइनस, 1, का 50, मतलब की 1, प्लस, 1, प्लस, 2, प्लस, 3, to the power 50, divided by 2, this is my final answer, this is my final answer, I hope, सबको यह question समझ में आया होगा, 1, क्लस, 2, to the power 50, divided by 2, this is my final answer, ठीक है, कौन सा यह option, यह option, यह, option number, A, this is the correct option, ठीक है, यह भी एक clear कर सकते हैं, ठीक है, next question देखते हैं, okay, if M is the AM of two distinct real numbers, L and N, यहीं पर लिख देते हैं, AM मतलब की क्या है, arithmetic mean, मतलब की L प्लस N by 2, यह हमें दिया है, मतलब की L प्लस N is equal to 2M, यह हमें question में दिया हुआ है, equation 1 बोल तो, यहां ही तक ही पढ़ा है, ठीक है, L and N greater than 1 बोला है, and G1, G2, G3, R3, geometrical means between L and N, okay, ध्यान से देखना है, यह अच्छी line, यह लाइन आप समझ गए तो, यह question आपका solved, यहां पर बोला है, कि G1, G2, and G3, R, geometrical means between L and N, अगर यह L and N के बीच में है, ठीक है, तो मतलब की L, G1, G2, G3, and N, यह पांचों के पांचों किस में होने चाहिए, geometrical progression में, तभी यह तीनो, क्या बोलते हैं, इसके बीच के GP होंगे, ठीक है, I hope यह सबको concept पता होगा, मैंने यह आपको बताया हुआ है, पहले भी, तो अगर इस तरह से यह दिया हुआ है, तो उसका आर्फ क्या हुआ, कि यह first term L है, तो second term में ले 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 to the power 4, ठीक है, और यही मुझे दिया है N के बराबर, अब यह तो मैंने जो question में दिया था, वो मैंने लिखा है, अब मुझे चाहिए क्या final है, finally मुझे चाहिए, क्या चाहिए देखो, G1 to the power 4, 2G2 to the power 4, G3 की power 4, मतलब कि G1 to the power 4, plus 2G2 की power 4, plus G3 की power 4, अब देखना, G1, G1 को मैं क्या लिख सकता हूँ, यहां से, LR, तो यह हो जाएगा, L to the power 4, R to the power 4, plus 2, G2 को क्या लिख सकता हूँ, G2 मतलब की LR square, तो यह हो जाएगा, L to the power 4, R to the power 8 हो जाएगा, square का 4 होगा, तो 8 आएगा, चीक है, यह 4 है, plus G3, G3 मतलब की LR cube, मतलब की L to the power 4, और R की power हो जाएगा 12 मतलग कि 12 हो जाएगा चीए यहां से common क्या ले सकते हैं ल to the power 4 और तो अंदर आ जाएगा 1 प्लस 2 to the power 2 r is to 4 plus r to the power 8 अब यह क्या है इस नथिंग बड ल to the power 4 और तो दी पावर 4 यह 1 प्लस और तो अब इसकी जगा हमें क्या पूट कर सकता हूं मैं द्यान से समझना मुझे एक चीज यहां पर पता है तो यहां से यहां से common और उस साइड ले लेता हूं तो 1 प्लस r to the power 4 is equal to 2m by L ठीक है वन प्लस r to the power 4 की जगह मैं 2m by L लेक्स कता हूं अब आप ओलेंगे कि सर मैं ऐसा क्यों करूं मैं ऐसा इसलिए करूंगा क्यूंकि जब मैंने इसका आंसर question में देखा इससका आनसर ये ये तो मैना निकल गया था यहीं में अनसर है ठीक है लेकिन मैंने इसको question में देखा तब मुझे L दिखा लेकिन मुझे m और n रही truck मतलब कि answer मुझे l और n के termchine में रहां है या र ही टिउonter है ठीक है तो वही उसी Hyp के लिए मैंने क्या किया, कि मैं 1 प्लस R को मैंने substitute करने का सोचा, तो 1 प्लस Rs to 4 मुझे यहां से मिल सकता है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, L to the power 4, R to the power 4, 2M by L का whole square, I hope यहां तक सबको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, कुछ भी टफ चीज यहां पर मैंने नहीं किये, तो अब यह क्या हो जाएगा, फिर से next page मैं लिखता हूँ, L to the power 4, R to the power 4, यहां क्या होगा, 2M by L का whole square मतलब की, 4M square by L square, यहां तक हो गया, ठीक है, तो अब देखना, यह हो जाएगा, यह दोनों एक दूसरे को मार डालेंगे, तो यहां पर 2 power बच गई, ठीक है, अब अगीन, यहां पर अगीन, यहां पर अगीन, यहां पर बचा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको L into L to the power 4 into 4M square, तो यह क्या हो जाएगा, L into R to the power 4, वो क्या है, वो है, N, यह हो जाएगा, N, 4M square, ठीक है, मतलब की 4 L N M square, क्या हो गया हमारा 4 L N M square, this is my final answer, I hope यह भी अच्छे से सबको समझ में आया होगा, 4 L N M square, मतलब की option number 2 is correct, ठीक है, this is my final answer, आगे बढ़ते हमारे next question की और, मैं बोलूँगा कि अब तक जितने भी question थे, उसमें यह अच्छा question था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था, लेकिन, हाँ, moderate level का था, tough level इसका भी नहीं था, next question की और, ओके, अगे sequence in series करें हो, sequence in series की मैंने अभी अभी PDF अप्लोड की है, मैं आपको उसमें भी बताया था, कि sequence series में यहीं जो question है, इस तरह के basic questions ही आते रहते हैं, ठीक है, और नीचे क्या है, नीचे है 1, 1 प्लस 3, okay, 1 प्लस 3 प्लस 5, मतलब कि यह बन रहा है, यह बन रहा है, अगर आपको इस तरह से ना पता चले, डैरेक्ली, क्योंकि यह generalize series है, यह actually है 2N-1 की series, अगर आपको इस तरह से ना पता चले, तो आप n टम का जो normal formula है, सब्सक्राइब, यहां हो जाएगा, सब्सक्राइब, यहां पर क्या होगा देखना, यह हो गया, अब नीचे क्या है, सिग्मा 2N-1, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 2N-1 को, वो मैं एक next page मैं ला जाके लिखता हूँ, अच्छे से, सिग्मा 2N-1, तो यह हो जाएगा, सिग्मा 2 बाहर आ जाएगा, सिग्मा N-1, तो 2, सिग्मा N मतलब की, यह मैं फिर से सबको formula बता देना चाहता हूँ, यह तो पता ही होने चाहिए, कि अगर आपको N natural numbers पूछा है, sum of N terms, ठीक है, N natural numbers, तो वो हो जाएगा, N, N plus 1 by 2, तो इसी तरह से sum of N square, अगर series बनाए, 1 square, 2 square, 3 square, इस तरह से हो, तो N, N plus 1, 2 N plus 1 by 6, ठीक है, और अगर आपने N cube की series बनाई है, 1 cube, 2 cube, 3 cube, तो N, N plus 1 by 2 का whole square, मतलब N square N plus 1 square by 4, वही मैं यहाँ पे लिखा है, देखो, यहाँ पे लिखा है, N square, N plus 1 square by 4, क्योंकि N cube की series है, चलो, कोई नहीं, यहाँ हो जाएगा, यह सिग्मा 1, सिग्मा 1 होता है, N, ठीक है, 1, 1, 1, 1, N time लिखूंगा, तो N आजाएगा, तो यह एक दूसरे को मार डालेंगे, इन दोनों में से N common, तो अंदर बचेगा, N plus 1, स्वरी, यहाँ पे N common, तो N plus 1, minus 1, यहाँ से भी 1 बचेगा, तो यह हो जाएगा, N into N, that is N square, मतलब कि, सिग्मा 2N minus 1 की जगावे, मैं क्या लिख सकता हूँ, सिग्मा 2N minus 1 की जगावे, मैं लिख सकता हूँ, N square, यहाँ पे आजाएगा, N square, तो यह ultimately N square, N square भी मार डालेंगे, तो यह बन जाएगा, N plus 1 का whole square by 4, ठीक है, अब यह क्या है, यह Nth number, जो Nth term है, उसका generalized equation, summation क मुझे मिल गया है, लेकिन अब मुझे क्या चाहिए, 9th term तक चाहिए, तो मैं इसका expansion करके, simplify करूँगा, तो मुझे answer मिल जाएगा, यह Nth term है, उसका मैंने simplification लिखा है, सिर्फ, चलिए, तो अब मैं क्या करता हूँ, sigma TN चाहिए, मुझे, तो sigma TN क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा, 1 by 4, N plus 1 का whole square, मतलब की, N square, plus 2N plus 1, और उसका भी क्या है, sigma है, तो यह क्या हो जाएगा, 1 by 4, यहाँ पर आजाए, sigma N square, plus 2, sigma N, plus sigma 1, चीक है, तो यह हो जाएगा, 1 by 4, यहाँ पर आजाएगा, again मैंने बता है, आपको N, N plus 1, 2N plus 1 by 6 चीक है, यहाँ पर आजाएगा, 2, N, N plus 1 by 2, और यहाँ पर आजाएगा, N, ठीक है, यह हो गया, अब, यहाँ पर, simply, N की जगा, मुझे एक चीज़ पूट करनी है, वो है 9, क्योंकि मुझे question में ही बूला है, कि first, 9 times का addition चाहिए, तो यहाँ पर N की जगा, मैंने 9 पूट कर करता हूँ, तो मुझे मिल जाता है, 96, and this is my final answer, I hope, सबको समझ में आखोगा, quite easy question में बोलूगा, यह question tough नहीं था, sequence series में मैंने आपको पहले भी बताया है, कि formula basic question बनते हैं, इसमें, ओके, चलो कोई नहीं, आगे मठते हैं, आज के हमारे last question की और, जो है हमारा, किस paper का 10th number का ओ भाईया, यह तो आगे limit continuity, limit continuity, differentiability, integration, determinant and matrices, trigonometry, इन सब का full course अवेलेबल है, इन सब के बाहर, अगर आपने full course देख लिया, तो में में कुछ करने की जरूद भी है, एडवांस में भी वही full course user होगा, लेकिन उसमें थोड़ी practice हमें ज्यादा चलेगी, वह जब एडवांस का मैं उसमें थोड़ी वीडियो और अप्लूड करूँगा, लेकिन में के लिए हमारा full course अवेलेबल है, उसमें यह भी question मैंने solve करवाया हुआ है, बहुत ही easy तरह से इसको हम solve कर सकते हैं, ठीक है, फिर से यहाँ पर मैं करवा देता हूँ, यहाँ पर हमें लिखा है, limit x tends to 0, 1 minus cos 2x, 3 plus cos x divided by x tend 4x, ठीक है, अगर मैं 0 put करता हूँ, तो यह भी 0 होगा, यह भी 0 होगा, 0 by 0 form हो रहा है, L hospital rule में apply कर सकता हूँ, but obviously, चलो, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा, इसके अलावा भी हम थोड़ा दिमाग इसको solve कर सकते हैं, कैसे, पहले तो, अगर मैं x 0 यहाँ पर दे दू, इस function को, 3 plus cos x को, तो यह मुझे क्या देखा, 0, तो cos 0 होता है, 1, 3 plus 1, 4, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं 4 यहाँ पर side में लेख लेता हूँ, चीक है, तो उतना मेरा काम हो गया, limit में आप ऐसा कर सकते हो, limit x tends भी 0 हो जाएगा, यह, again, 1 minus cos 2x, 1 minus cos 2x को मै में ले सकता हूँ, 2 sin square angle half, चीक है, 2 sin square angle half, अब मुझे एक पता है कि यहाँ पर sin square है, तो यहाँ भी नीचे भी मुझे क्या चाहिए, square ही चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ तो एक x already available है, और एक x मैं एक्षा लिया है, तो अगर मैंने multiply नीचे किया है, तो मैं उपर भी एक x multiply करूँगा, तो उपर भी मैंने x multiply कर दिया, और नीचे के आथा 10, 4x, ठीक है, यहाँ तक सबको समझ में आया होगा, ठीक है, अब देखो, यह जो है limit x tends to 0, sin square x, जितना हो जाए उतना solve करके खतम करो उसे, ठीक है, इतना जो मैंने लिखा है, limit x tends to 0, यह, ठीक है, तो यह कि और function बाक किये, 8 into x upon 10, 4x, ठीक है, अब अगीं, 10, 4x है, तो मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, 4 चाहिए, तभी यह formula बनेगा, तो 8 को मैं लेख लेता हूं, क्या लिखता हूं, बता है, 8 को मैं यहाँ से erase करके मैं लेखता हूं, 2 into 4, और यहाँ पर सिर्फ 2 multiply करता हूं, यहा यह पूरा हो जाएगा, 1, तो यह मुझे लेदेगा, 2 into 1, that is 2, which is my correct answer, I hope यह भी सबको समझ में आया, होगा, option number 3 is, पहले question से, if function g of x is equal to k square root of x plus 1, for 0, 2, 3, यह interval दिया है, अगर यह interval है, तो यह function है, और अगर 3 to 5 यह interval है, तो यह function है, ठीक है, is the differentiable, differentiable बोल दिया है, वहिया, then the value of k plus m, k here and m here, दोनों का addition की value क्या है, वो हमें find करना है, ठीक है, अब एक चीज़ पहले तो हमें clear cut पता होनी चाहिए, कि अगर differentiable है function, that means, कि वो continuous भी होगा, और differentiable भी होगा, ठीक है, लेकिन अगर continuous है, तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि वो differentiable होगा ही होगा, यह चीज़ होता है, तो it has to be continuous, ठीक है, इस interval में, तो अगर मैं continuity की बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर यह break 3 पर हो रहा है, तो अगर मैं continuity की बात करूँ, तो क्या हो जाएगा, तो g of 3 minus is equal to g of 3 plus, ठीक है, क्योंकि differentiable है, तो continuous होना must है, it, देख लेता हूँ मैं यहाँ पर, it has to be continuous, ठीक plus, दोनों equal होने चाहिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, k into root of 3 plus 1, that is 4 is equal to m into 3 plus 2, ठीक है, यह हो गया, तो यहाँ से मुझे क्या मिल जाएगा, 2k is equal to 3m plus 2, यह मेरा मिल गया, equation number 1, चलो कोई नहीं, यह तो है ही, यह additional condition है, और उसके साथ हमें बोल दिया है, कि भईया, यह तो differentiable भी है, अगर differentiable है, तो मतलब की, g dash of 3 minus, is equal to g dash of 3 plus, ठीक है, अब 3 minus मतलब की, यह वाला function, k root x plus 1, तो उसका differentiation क्या हो जाएगा, k divided by 2 root x plus 1, ठीक है, is equal to, at कौन से point, at x is equal to 3, क्योंकि यहाँ पर 3 minus है, ठीक है, और 3 plus के लिए कौन सा function है, 3 plus के लिए यह function है, तो इसका differentiation हो अगर मैं यहाँ पर 3 put करता हूँ, तो क्या मिल जाएगा, मुझे k divided by 2, यहाँ पर 4 plus 1, 3 plus 1, 4, 4 का square root 2, 2 into 2, that is 4, मतलब की, m is equal to k by 4, m is equal to k by 4, मिल गया, इसको मैं बोल देता हूँ, equation number 2, अब मेरे पास 2 equation है, equation 1 and equation 2, अगर मैं दोनों को solve कर देता हूँ, मतलब की, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, sorry, k is equal to 4 m, k is equal to 4 m, और k is equal to 4 m, को मैं यहाँ पर put कर देता हूँ, तो मैं अगर दोनों को solve करता हूँ, तो मुझे मिल जाता है, k is equal to 4 m, यहाँ पर put करता हूँ, तो मुझे m मिल जाएगा, 2 by 5, और अगर उसको ही मैं, फिर m को मैं यहाँ पर वापस put क मुझे मिल जाएगा k is equal to 8 by 5 और अगर मैं दोनों का addition करता हूं m plus k that means कि 2 by 5 plus 8 by 5 मतलब की 10 by 5 मतलब की 2 2 option number 1 is my correct answer I hope सबको यह question समझ में आया होगा easy question था काफी easy question again next question हमारा मैं बोलूँगा यह भी काफी easy question है थोड़ा सा समझनी की ज़रूवत है यहां पर बोला है normal to the curve this at this अब पहली चीज कि normal का अगर मुझे equation चाहिए तो मुझे दो चीज़ चाहिए एक तो मुझे चाहिए normal का slope और एक मुझे चाहिए point point मुझे given है 1,1 अब बात रही स्लोप की तो स्लोप के लिए मैं क्या करूंगा टेंजेंट का स्लोप फाइंड करूंगा और फिर उसके मैं कर दूंगा माइनस वन क्योंकि हमें पता है normal का slope इंटू टेंजेंट का slope slope of tangent इंटू normal is equal to होता है माइनस वन क्योंकि दोन एक जुसरे के इसका मैं डिफ्रेंट्येशन स्टार्ट करता हूं विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस टू इंटू यहां पर क्या हो जाएगा टू कॉमन एक्स क्टंस्टंट वाइक का डिफ्रेंट्येशन वाइडेश ओर माइनस वाइक चिंट टिक है माइनस यहां पर आ जाएगा कि मुझे कौन से पॉइंट पर चाहिए 1,1 पर 1,1 पर यहां पर मैं 11 हर जगा पुट कर देता हूँ तो यह मिल जाएगा मुझे 2 प्लस 2 y dash प्लस 2 माइनस 6 y dash is equal to 0 तो यहां से मुझे मिल जाएगा y dash is equal to 1 y dash y dash मतलब की dy y dx is equal to 1 and dy y dx मतलब की यह है tangent का slope अब अगर tangent का slope 1 है तो 1 into normal का slope is equal to minus 1 तो normal का slope क्या हो जाएगा नोर्मल का slope मुझे मिल गया minus 1 अब मुझे normal का slope मिल गया है और मुझे point भी पता है point कौन सा है 1,1 तो slope है मेरे पास minus 1 और point है मेरे पास 1,1 तो यहां से मुझे equation मिल सकता है y minus y1 is equal to m x minus x1 X1 मतलब की 1, ठीक है, तो अगर मैं इसको solve करता हूँ, तो solve करने पर मुझे मिल जाएगा, X plus Y is equal to 2, यह मुझे मिल गया है equation, ठीक है, यह मुझे मिल गया normal का equation, normal equation, ठीक है, चलिए, कौन से equation के लिए, यह कव के लिए, और 1,1 point के लिए, ठीक है, अब मुझे बोला है, कि this does not meet the curve again, okay, meet the curve in second quadrant, meet the curve again in third quadrant, meet the curve again in fourth quadrant, अब यहाँ पे, यह normal का है, इस पे, एक बार तो मिली रहा है, one time यह intersect कर रहा है, दूसरी बार कर रहा है, वो हमें check करना पड़ेगा, अगर नहीं मिल रहा होगा, दूसरे बार intersect नहीं कर रहा होगा, तो option ही correct हो जाएगा, और अगल मिल रह होगा, तो जो points मिलेंगे, उसमें से हम देख पाएंगे, second, third, fourth quadrant है, simple है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहां से मुझे पता है, कि मैं लिख सकता हूँ, यहां से, कि y is equal to 2 minus x, तो y is equal to 2 minus x को मैं put कर दूँगा, हमारे काउ के equation में, काउ का equation क्या था, x square plus 2xy minus 3y square is equal to 0, यहां पर मैं put कर देता हूँ, तो मिल जाएगा, x square plus 2x, यहां पर हो जाएगा, 2 minus x, minus 3 लिखने के बाद, 2 minus x का whole square, ठीक है, is equal to 0, अब इसको simplify करता हूँ मैं, तो simplify करने से मुझे आता है, x square minus 4x plus 3 is equal to 0, तो यह हो जाएगा, x is equal to 1 and 3, ठीक है, x is equal to क्या मिल गया मुझे, 1 and 3 अब आप देखो, x is equal to 1 में रखता हूँ यहां पर, ठीक है, x is equal to 1, तो y क्या आ जाएगा, 1, जो तो हमें point already given था, 1,1 point, 1,1 point हमें given था, अब है x is equal to 3, तो y मिलेगा, मुझे minus 1, तो यह कौन सा point हो गया, minus 1, ठीक है, x is equal to 3, तो y is equal to minus 1, तो 3, minus 1, यह हमारा next point मिला, मतलब कि यह intersect, दूसरी बार भी कर रहा है, और कौन से quadrant है, यह बताओ मुझे, यह है, fourth quadrant, तो मेरा correct answer हो जाएगा, option number 4, की meets the curve again, but in the fourth quadrant, ठीक है, I hope सब को यह समझ में आया होगा, again moderate level का question था यह, next question हमारा limit continuity पे है, यह question मैंने हमारे full course में solve करवा है, again मैं बारवार बतात में रहता हू कि जो लोगों ने हमारा full course देखा है, उच चेप्टर के question आपको 100% आएंगे ही आएंगे, क्या बोला है यहाँ यहाँ पर, कि let f of x be the polynomial, यह polynomial of a degree 4, degree 4 बोला है, having extreme values at x is equal to 1 and x is equal to 2, ठीक है, extreme values at x is equal to 1 and x is equal to 2, यह बोला है, तो यहाँ पर मैं 2-3 चीज़े मेरे पास, मैं समझ जा सकता हूं आपको, पहले तो polynome degree 4 बोला है, मतला highest degree 4 होगा, तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, बता है, ax raised to 4 plus bx cube plus cx square plus dx plus e is equal to 0, मैं ऐसे लिख सकता हूं इसको, ठीक है, अब इसका मुझे बोला है कि extreme point 0 है, तो मुझे एक चीज़ पता है, कि अगर यह f of x है, suppose कि, तो f dash of 1 and f dash of 2, बोथ उसकी value क्या होगी 0, तो यह extreme point का meaning ही वही है, कि उसका differentiation करो, और उसका solve करो, तब differentiation is equal to 0 होगा, तब जो value मिलती है, वो ही extreme points कहलाती है, तो 1 और 2 पे f dash उसका 0 होगा, यह भी हमें पता है, दूसरी चीज़ हमें दिया है, कि if limit x tends to 0, 1 plus f of x divided by x square is equal to बोला है, हमें 3, then f of 2 is equal to what, अब यह बहुत ही सुंदर question है, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर पताना चाहता हूँ, कि कई लोग है न, यह f of x is equal to यह जो है न, यह पूरा, क्योंकि यह 4 degree का polynomial ही है, तो यह assume करके फिर solve करना start करते हैं, और फिर आगे जाके वो दिक्कत में आ जाते है, solve होगा, लेकिन वो बहुत लंबा हो जाएगा, और उससे शाद तक आपका answer ना भी आए, क्यों, क्योंकि हमें यह पूरा solve करने की ज़रूरत नहीं, इस पे हमें आप देखो, इसमें हमें 3 equation बनाने पड़ेंगे, क्योंकि हमें A, B, C, D, E, 5 चीज़े चाहिए, तो तीन नही limit x tends to 0, 1, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 1, plus limit, limit x tends to 0, 1, 1 होगा, x tends to 0, f of x, divided by x square, is equal to 3, बोला है, मतलब कि, यह जो limit है न, उसकी value, कोई digit आ रही है, 3 minus 1, मतलब कि 2 होगा, तो कोई numerical digit, integer value आ रही है, ठीक है, infinite idea, ऐसा कुछ नहीं आ रहा है, तो उसका अर्थ यही है, कि यह जो f of x, जो polynomial है, उसकी degree हम 2 तक ही ले सकते हैं, क्योंकि आप सोचो, कि अगर मैं इसका degree, suppose कि इस तरह से ले लू, ax rest to 4, plus bx cube, plus cx square, plus dx, suppose कि e मैंने 0 assume कर ली है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नीचे x square, तो य यह आ जाएगा bx, यह आ जाएगा c, plus yg d by x, और x tends to 0 है, तो यह infinite हो सकता है, ठीक है, और अगर मैंने e b ले लिया होता, तो यहाँ पर आ जाता e by x square, वो भी infinite तक जाता, ठीक है, मैं यही बताने का try कर रहा हो, कि यहाँ पर एक integer value बन रही है, हमारे सामने, ठीक है, तो उस यह दोनों नहीं आएंगे, तो हमारे पास जो अभी equation बनेगा, वो सिर्फ यही बनेगा, a x rest to 4, plus b x cube, plus c x, ठीक है, तो अभी मैं इसी equation से आगे बढ़ूँगा, I hope यह सबको clear होगा, और इसको ही मैं बोलूँगा f of x, ठीक है, चलिए, अब हमें बता है कि f of x यही है, क्यो मैंने आपको समझा दिया है, अब f of x मैं इसको लिखता हूँ, तो f of x क्या हो जाएगा, 4 a x cube, plus 3 b x square, plus c, 2 c x, ठीक है, यह क्या हो गया, c x square है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या आएगा, a x rest to 4 b x cube, c x square, यहाँ पर आजएगा, 2 c x, चलिए, अब इसको मैं equate करता हूँ जीरो से, ठीक है, तो मुझे extreme points मिलते हैं, और extreme points कहाँ पर दिये हैं, मुझे 1 and 2 पर, तो f dash of 1 क्या हो जाएगा, f dash of 1 हो जाएगा, 4 a plus 3 b plus 2 c is equal to 0, और f dash of 2 b हो जाएगा, मेरे लिए, 32 a plus 12 b plus 4 c is equal to 0, यह हो गया मेरा equation 1, यह हो गया मेरा equation 2, लेकिन again I am saying कि हमारे पास तो 3 unknown ह और हमें चाहिए, 3 equation, तभी हम solve कर पाएगी, यह भी 2 है, ठीक है, तो दीखिए, तीसरा equation में कैसे लिखूंगा, हमारे limit वाले से, कि limit x tends to 0 मुझे दिया है, वो है 1 plus f of x divided by x square is equal to, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, limit x tends to 0, 1 की जगहा पर क्या आ जाएगा, 1 plus f of x, मतलब क x cube plus c x square divided by x square, ठीक है, अब यहाँ पर, यहाँ पर limit तो ही, यहाँ पर limit ही, लिख लेता हूं में, limit x tends to 0, तो यह क्या हो जाएगा, 1 plus, यहाँ पर limit x tends to 0, यहाँ अब x square separate देता हूं, ax square, bx, c, अब limit put तरता हूं, तो यह हो जाएगा, 1 plus c, ठीक है, और 1 plus c हमें क्या दिया है, question में, question में इसकी value दी है, देखो, question में दी है, इसको 3, तो यह हो जाएगा, मेरे 3 के बराबर, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं, 3, तो मुझे c मिल जाएगा, 2, ठीक है, c मुझे मिल गया है, 2, c मिल गया है, 2, एक मेरा answer आगया है, c2, अब, c2 को मैं यहाँ दोनों जगा पुट कर देता हूं, ठीक है, c2 को मैं यहाँ पर दोनों जगा पुट कर देता हूं, तो क्या होगा, देखो, तो equation हो जाएगा, 4a, plus 3b, is equal to, minus 4, and 32a, plus 12b, is equal to, minus 8, ठीक है, मैंने दोनों जगा equation को put कर दिया है, अब मैं इसको solve करता हूं, solve, ठीक है, अगर मैं इसको solve करूँगा, दो equation है, दो variable है, तो मुझे a और b के value मिल जाएगी, a मिल जाएगा, मुझे 1 by 2, और b मिल जाएगा, मुझे minus 2, ठीक है, मैंना solve किया हूं, अभी मैं solve करने नहीं बेठूँगा, तो a is equal to 1 by 2, and b is equal to 2, यह मुझे मिल गया है, ठीक है, और अब मेरा equation क्या बन जाएगा, 1 by 2, x raise to 4, minus 2x cube, plus c हमारा क्या आया था, c हमारा आया था 2, 2x square, यह मेरा हो गया, f of x, और अब मैं x की जगा क्या put करूँगा, again 2, क्योंकि मुझे f of 2 चाहिए, तो f of 2 में रिली हो जाएगा, 1 by 2, into, यहां पर आ जाएगा, 2 raise to 4, that is, 16, minus ल 8, और यहां पर आ जाएगा, plus 8, ठीक है, यहां पर 4, 4 into 2, 8, यहां पर आ जाएगा, यह हो जाएगा, 8, 8 plus 8, that is 16, 16 minus 16, that is 0, मेरा correct answer, मेरा final answer, जो इस question का बनेगा, वो बन जाएगा, 0, option number कौन सा है, देख लेते हैं हम लोग, option number है, c, 3, this is my correct answer, 0, ठीक है, I hope सब को समझ में आ किया ही है, solve definitely मैंने आपको समझाया है, हुआ है, उस time भी यह, फिर से मैं solve कर रहा हूँगा, कि integral, dx upon x square, x is to 4 plus 1, whole is to 3 by 4, equals to what, ठीक है, अब इस type के question में मैंने आपको बहुत अच्छे से approach समझाया हुआ है, कि यहां पर सारी की सारी चीज़ें नीचे है, और कहीं पर भी जैसे ही कुछ चीज कॉमन लूँ इस तरह से, कि वो derivative में generate हो सके, किस तरह से, अभी मैं समझायाता हूँ, आपको देखो, हमें दिया है integration, dx upon x is to x square, x is to 4 plus 1, whole is to 3 by 4, यह हमें दिया है, चीक है, अब देखो, मैं क्या करता हूँ, यहां पर 3 by 4 है, तो मैं x is to 4 common लोगा, तो 4 whole is to 3 by 2, तो बाहर के आएगा सिर्फ x cube आएगा, यह समझना जरूर ही है, बाहर के आएगा x cube आएगा, तो यहां पर हो जाएगा x is to 5, यहां पर हो जाएगा 1 plus 1 upon x is to 4, rest to 3 by 4, अब आपको question easily समझ में आ गया होगा, फिर से बता रहा हूँ, मैंने x is to 4 common लिया, x is to 4 common लेता ह हो जाएगा, तो 3 by 4, तो यह क्या हो जाएगा, x cube हो जाएगा, और यहां पर और अल्रेडी x square था, तो यह हो जाएगा x is to 5, अब आपको question clear हो गया होगा, अब question बहुत easy है, यह first step ही था जो है वो, अब मैं क्या करूंगा, let's assume कि यह मेरा हो जाएगा 1 plus, इसको और खोड़ स to 3 by 4 dx, ठीक है, अब मुझे दिखरा है कि यह function है, यह उपर उसका differentiation है, तो मैं क्या simply कर दूंगा, 1 plus x raise to minus 4 को मैं ले लेता हूँ t, तो यह हो जाएगा, minus 4 x raise to minus 5 dx is equal to dt, तो यहाँ पर हो जाएगा, x raise to minus 5 dx is equal to minus dt by 4, यह हो गया, अब मुझे question पता है, यहाँ पर आ जाएगा minus 1 by 4 मैं बाहर लेता हूँ, यह हो गया, dt, यहाँ पर आ गया नीचे, t raise to 3 by 4, ठीक है, चलिए, बहुत ही clear है यह अब तो, t raise to 3 by 4, ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इसको integrate करता हूँ, तो यह क्या हो जाएगा, t raise to minus 3 by 4 ही है, minus 1 by 4, integration, t raise to minus 3 by 4 dt, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, यह ज्यान से दिखिएगा, यह हो जाएगा, minus 1 by 4 into, t raise to minus 3 by 4 plus 1, minus 3 by 4 plus 1, that is 1 by 4, नीचे भी आ जाएगा, 1 by 4 plus c, यह दोनों भी एक दुसरे को मार डालेंगे, तो सिर्फ मेरे पास बचेगा, क्या, minus t to the power 1 by 4 plus c, तो यह हो जाएगा, minus t मैंने क्या अज्यूम कि यह था, यह वाला, 1 plus x is to minus 4, 1 plus x is to minus 4, की power में 1 by 4 plus c, और इसको मैं और थोड़ा simplify करता हूँ, क्योंकि यह मुझे answer में शाय तक नहीं दिया है, मुझे x is to 4 के terms में, ठीक है, कोई नी, तो minus वैसे का, वैसा रहेगा, यह 1 upon x is to 4, और फिर LC हम आएगा, तो यह हो जाएगा, x is to 4 plus 1, divided by x is to 4, to the power 1 by 4, plus c, this is my correct answer, यहाँ पर minus sign available है, यह कौन्स option है, यह है option number 4, option number 4 is my correct answer, I hope सबको यह भी समझ में आया होगा, full course में मैंने solve करवाया है, फिर सब बता रहा हूँ, limit and continuity, differentiability, definite integration, indefinite integration, determinants, matrices, और trigonometry functions, इन सब का अगर आपने full course देख लिया है, मेरे साथ solve किया ह है, सिर्फ देखने से नहीं होगा, solve किया है, तो आपका answer, 99% means में बनेगा, मैं बोलूँगा, advance में भी बनेगा, ओके, आज का हमारा last question, जो है 15 number का question, देखिए, यह question भी मैंने solve करवाया होगा है, definite integration का है, same question 2013 में भी आया हुगा है, वहाँ पर sign cause था और यहाँ पर शाय तक pi by 6 और pi by 3 था, इस तरह का question आप देखो, जब 4, 2, यहाँ पर x square है, तो यह same function generate हो रहा है, तो मुझे दिख रहा है, इसका answer आता है, b minus a by 2, मतलब कि 4 minus 2 by 2, that is 2 by 2, that is 1, इसका option आएगा, 3, 1, यह answer आएगा, कोई नी, कोई नी, यह याद रखने की ज़रूद नहीं है, मैं आ minus x, मतलब कि, यहाँ पर हो जाएगा, 4 plus 2, मतलब कि 6 minus x, तो जहाँ जहाँ मुझे x दिखेगा, वहाँ महाँ मैं 6 minus x put करूँगा, देखिए तो क्या होगा, ठीक है, तो मुझे यह पता है कि i is equal to integration 224, यहाँ पर है log of x square divided by log 6, sorry, log of x square divided by क्या है, log x square है नीचे, plus log of, यहाँ प 12x plus x square dx, ठीक है, यह मुझे दिया है, चालिए, कोई नी, तो अब मैं क्या करता हूँ, a plus b minus x, f के जगा मैं put करता हूँ, 6 minus x, ठीक है, तो यह हो जाएगा, i is equal to, 224, यहाँ पर आ जाएगा log of, 6 minus x का whole square divided by, यहाँ पर हो जाएगा log of, 6 minus x का whole square, और plus, यहाँ पर हो जाएगा log of, अगीन, यह जो चीज है न, यह चीज, 36 minus 12x plus x square, this is nothing but 6 minus x ही है, 6 minus x का whole square ही है, सोचो आप, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा मेरे लिए, 6 minus x है यह, यह क्या है, 6 minus x का whole square है, अब मैं x की जिगा, फिर से 6 minus x रख रहा हूँ, तो यह क्या हो जाए यह क्या generate हो गया, देखो, i is equal to हो जाएगा, फिर से मेरा, 224, यहाँ पर उपर आ जाएगा, log of, 6 minus x whole square, चीज है, नीचे आ जाएगा, मेरा, यहाँ पर, log of, 6 minus x whole square, प्लस, यहाँ पर क्या होगा, 6, 6 मार डालेगा, सिर्फ x square बचेगा, log of x square, चीज है, यह equation 2 हो गया, अब देखो, आप 1 और 2, LCM, अगर 1, 2 का में addition करता हूँ, तो क्या होता है, LCM मेरा same हो जाता है, उपर वाले का addition हो जाएगा, तो क्या होगा, i plus i, यहाँ पर 2i हो जाएगा, limit same है, तो 2 to 4 रहेगा, उपर आ जाएगा, log x square, plus log, 6 minus x square, और नीचे क्या है, नीचे भी, LCM तो same ही है, दोनों में, 6 minus x whole square, plus log of x square, यह दोनों एक दूसरे को मार डालेंगे, तो 2 to 4, 1 t x, मेरा बचेगा, finally, और यह हो जाएगा, मेरे लिए, x मतलब की, 2 हो जाएगा, यहाँ पर 2 i है, तो i मेरा आ जाएगा, 1, I hope सबको समझ में आया होगा, तो 1 is my final answer, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, अब मुझे कैसे बता चला, मैं आपको बता दे रहा हूं, यहाँ पर है, यहाँ पर यहाँ यह सुच लिया, यहाँ पर यहाँ बहुआ है, तो अगर मैंों यहाँ सोच लिया, यहाँ बहुत्त है, यहाँ पर 6 – x2 हो जाएगा, मतलब ऑटौप में यह, जनारे हो रहा है, नीचे वाला जो दो टम है उसका अधिशन ही फिर दोनों का अधिशन करने पर मिल रहा है तो तब यही आंसर आता है हमेश्चा भी वाइनस एब तो अगर आपको यह पता नहीं चल रहा है कोई दिक्कत नहीं तो फिर भी आप यह में से करी सकते हो इस में से दूमें चलाएं तो भी कोई गवरा नहीं के ज़रों यहां पर हमें बोला है कि the area in square units of the quadrilateral formed quadrilateral formed by the tangents at the end point of the letter letter to the ellipse x square by 9 plus y square by 5 is equal to 1 I hope इसका अंसर मुझे सबने comment में दिया होगा अच्छा question ही यह मैं बोलूंगा काफी अच्छा question है यहां पर हमें पहले तो बोला है एक ellipse है हमारे पास ठीक है तो मैं यहां पर एक ellipse draw करता हूं ठीक है उसकी मैंने major axis x axis ली है क्यों क्यों क्योंकि हमें बोला है equation x square by 9 plus y square by 5 is equal to 1 तो यहां पर a हो जाएगा पहले तो 3 b हो जाएगा square root of 5 यह सब को पता है और e क्या हो जाएगा e हो जाएगा square root of 1 minus b square by a square that is 5 by 9 that is 2 by 3 2 by 3 हमारा a हो जाएगा जो बेजिक सीज़े है वो हमने find out कर ली ठीक है अब हमें यहां पर जो focus होगा focus से पास हो और major axis को perpendicular हो मतलब कि इस तरह से दो आएंगे ठीक है यहां भी आगया क्योंकि यहां भी आएगा दो focus होते सब आपको बताया और उसका tangent endpoints के tangent अब मतलब total देखा आप चार endpoints होंगे ठीक है मैं चारों को अलग लग color से दिखाता हूं तो आपको जाल समझ में आएगा तो यह एक tangent बनेगा इस तरह से देखना ठीक है फिर दूसरा blue से दिखा रहा हूं एक इस तरह से बनेगा ठीक है फिर तीसरा green से दिखा रहा हूं इस तरह से बनेगा ठीक है यहां से पास होता हुआ tangent और इस तरह से निकलेगा और चौथा बनेगा यहां से यह वाले इसको मैंने पूरा शेड किया है अगर इसका एरिया फाइंड कर लूं ठीक है तो मुझे क्या मिल जाएगा तो टोटल जो एरिया है वो मुझे मिल जाएगा यह जो एरिया है इतना तक सब कुछ सब कुछ clear हुआ होगा अब अब हमें क्या पूछा है तो अब हमारे टास्क हो गया कि इसका एरिया फाइंट करने के पहले तो आप देखो ध्यान से कि यह एक जो पॉइंट है यहां पर यह टेंजन टच कर रहा है और यहां पर टच कर रहा है चीक है तो अब वह एरिया कैसे से पास होता हुँ आगर हमारा क्या बोलते हैं रों काद्र डेटर है यहां पर बोला है ऊंजो रहुष होता है यह एक्चूलि रहुं बस ही है तो यह जो रहुं बस है उसका अगर एरिया पूछा हो तो उसके पास हमारा हमारे पास formula बहुए to a square by ये फॉर्मिला भी हमारे अगर formula by chance आपको याद नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा कि यह end point find करना पड़ेगा चीक है तो आप सोचो कि यह जो end point है यह end point किवैल्रिव क्या होगी तो यह होता है हमारा मंचेत हमारा इसलिफंध लेकिन बार इसलिने होता है वो यह वाला पॉइंट है और नीचे वाले पॉइंट के लिए माइनस वाला कोडिनेट होता है ठीक है तो एकॉमा प्लस और माइनस बी स्क्वेर यह तो है हमारे पास एक थे एंड पॉइंट हो गया ठीक है चलो यह भी हम पता चल गया जैसे कि अब हमारे पास यह वाला पॉइंट आगया है जो लेटर सिरेक्ट्रम का यह वाला पॉइंट है वह अब हम क्या करेंगे हम यहां फोर्ट करूँगा तो मुझे यह रहुब बस जो कॉड्री लेटर है वो उसका एरिया हमें मिल जाएगा ठीक है तो अब मुझे एक चीज़ पता है कि यह तो यह जो इलिप्स है इससे टेंजेंट में है तो भाईया टेंजेंट का तो फॉर्मिला हमने पता है ना यार हमने प हो रहा है that point और वो point कौन सा है वो point हमने find किया है 2,5 by 3 कौन सा है वो 2,5 by 3 चीक है 2,5 by 3 है तो अब यहाँ पर x1 और y1 की जगह मैं 2 and 5 by 3 पूट करूँगा तो क्या मिल जाएगा देखना मुझे x into 2 divided by 9 plus y into 5 by 3 5 is equal to 1 तो अगर यहाँ से मैं cancel out करता हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा x upon 9 by 2 तो को नीचे लेगा अभी पता चल जाएगा ऐसा मैंने क्यों किया है y by 3 is equal to 1 तो x by a plus y by b is equal to 1 तो इससे क्या होगा मुझे यहाँ पर यह दोनों coordinates यह वाला और यह वाला मुझे यह पता चल जाएगा और वो कौन सा हैगा यह वाला coordinate मतलब की जहाँ पर y 0 होता है तो आप देखो कि यहाँ पर अगर मैं y 0 रखता हूँ तो मुझे x मिल जाएगा क्या मिल जाएगा y 0 तो x 9 by 2 तो यह मिल जाएगा 9 by 2,0 और अगर x 0 रखता हूँ तो y क्या मिलेगा 3 x 0 रखा तो y मिलेगा 3 तो मुझे 2 point मिल गए अब मेरे पास एक triangle बन गया है अब मैं सिर्फ यह triangle दिखा रहा हूँ ध्यान से देखना यह tangent है यह जो hypotenuse है nothing but tangent यह origin है 00 यह क्या है यह है 9 by 2,0 और यह है 0,3 अब तो यह पता है कि इसका area क्या होता है 1 by 2 into this मतलब की 9 by 2 into this length मतल अब की 3 ठीक है तो यह क्या हो गया यह हो गया 27 by 4 लेकिन यह तो सिर्फ एक ही triangle है मुझे इसके multiply by क्या करना पड़ेगा 4 अभी मुझे पूरा मिल जाएगा तो इसके multiply by 4 करता हूँ तो क्या आ जाएगा 4 into 27 by 4 which is 27 जो मेरा फिर से correct answer है जो मैंने आपको अभी अभी दिखाया तो या तो आप यह जो नॉर्मल मैथड है उससे कर सकते हो या फिर आप यह फॉर्मिला अभी डारिक्ली याद रख सकते हो to a square by ठीक है अगर यह फॉर्मिला आपको डिराइव करना है तो मैं डेरिवेशन में अभी नहीं जाऊंगा कि उसमें टाइम जल जाएगा डिराइ आप यहीं कोवाब इसके पर यहीं रखो और फिर इस तरह का एक एक इक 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 वेशन जन्रेट करो जो यह अभी यह फॉर्म में आएगा और फिर वहां से यह दो पॉइंट निकालो और अब अगर आप एरिया फाइंड करो तो आपको यहीं फॉर्मिला जन्रेट हो जाए कि इस कष़ाँएगोड फॉर्मिल जाएगा अब हमें बоловा जाएगा डॉल एकस के इस माईट निए into dy by dx plus y is equal to 2x log x अब देखो मैं dy by dx को मुझे equation दिखती ही मुझे feel आ रही है कि यह linear differential equation है LDE बन रहा है तो मैं क्या try करूँगा dy by dx को अकेला पाट देगा तो अकेला मैं करता हूँ उसको तो यह क्या हो जाएगा y y x log x is equal to यह divide हो जाएगा तो यहाँ पर आजाएगा सिर्फ 2 देखो यह हो गया देखो यह हो गया y by dx है यहाँ y into f of x is equal to q of x मतलब कि यह हो गया मेरा LDE linear differential equation तो अब हमें उसका solution तो पता है चीक है तो पहले तो integrating factor find करना पड़ेगा integrating factor is equal to e raise to integration p of x dx अब यहाँ पर देखो e integration p of x मतलब कि यहाँ पर जो y का coefficient है वो y का coefficient क्या है यह वाला है y का coefficient मतलब कि x 1 upon x log x 1 upon x log x dx अब यह क्या है आप देखो इसको मैं ऐसे तो लेखी सकता हूँ यार ऐसे question मैं ने करवाए हूँ है इसको मैं लेख सकता हूँ 1 by x ठीक है तो e और log फिर cancel हो जाएगे तो ultimately हमारा बच बच जाएगा log x तो हमारा integrating factor भी आ गया है तो अब हमें solution तो पता ही है सबको solution पता होना चाहिए भया exam नस्दिक आ रही है y into integrity factor is equal to integration q of x into integrating factor dx plus c यह तो सबको formula पता ही होना चाहिए y into integrating factor y into integrating factor मतलब की log x integration q of x मतलब की 2 और integrating factor मतलब की log x dx plus c ठीक है अब यहाँ पर y log x तो वैसे का वैसा ही रहेगा और इसका मुझे करना पड़ेगा uvdx integration by parts तो 2 मैंने constant ले लिया और इसका integration अगर मैं अंदर करूंगा तो क्या हो जाएगा x log x यहाँ पर आ जाएगा x log x फिर minus आएगा इसका differentiation 1 by x फिर x फिर 1 और फिर x ठीक है यह आप थोड़ा practice करोगे तो आपको भी पता चल जाएगा यह कैसे आया है uvdx यह ultimately apply किया है अगर आपको यह नहीं पता चल दाएगा है तो यह मुझे मिल गया ठीक है यहां तक मुझे यह मुर्या solution मिल गया मुझे complete अब मुझे condition दी है क्या यह एक्स greater than equal to 1 बोली ए और y of e find करने के लिए थीक है अब मैं क्या करता हूं let's put x is equal to 1 अगर मैं x is equal to 1 put करता हूं älбы kya हो एक्स इसल्ट अगर यहां पर one put करूँगा तो log 1 क्या हो जाएगा फिरो 2 2 1 2 log 1 again 0 minus 0 sorry minus क्या आएगा X की जगा हम put करना है 1 plus c तो यहाँ से मुझे C क्या मिलेगा पता है C मिछे मिलेगा 2 यह question अच्छा इसलिए है क्योंकि c की value find करने के लिए हमें कोई condition करने के लिए लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि यह क्या बोलते हैं कि यह लॉग वाला फंक्शन है लॉग के लिए अगर मैं X is equal to one put करूंगा तो लॉग बन जीरो हो जाता है और question इसी तरह से जन्रेट किया हैं लोगोंने कि यहां पर वैल्यू ही नहीं है वाई कुछ भी आएगा कुछ फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि लॉग वन तो जीरो ही होना है ठीक है तो आई होब सबको मैंने समझ में आ गया हो कि मैंने X is equal to one यहां पर क्यों लिया क्योंकि मुझे पता है इंटू X log X माइनस X plus two यहां बन जाएगा अब y of e चाहिए मुझे तो यहां हर जगा e पूट कर दूंगा log e होता है one और यहां पर आ जाएगा मेरा two e log e होता है one minus e plus two यहां पर आ जाएगा y is equal to two e minus e मतलब की zero plus two that implies y is equal to two यह मेरा answer हो गया I hope सबको यह समझ में आओगा y is equal to two option number three is my correct answer ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और ओके अगें मैं बोलूँगा यह मैं बोलूँगा यह मैच का related ही नहीं है थोड़ा basic aptitude टाप का question नहीं है यहां पर बोला है हमें कि the number of the points having both coordinates as integers मतलब की कोई भी अगर हमारा पास point होता है तो उसके दो integer अगर हम 2D में ले रहे हैं तो x, y लेते हैं तो दोनों के दोनों point मुझे कैसे चाहिए integers वो clearly बोल दिया है integers चाहिए चीक है दोनों के दोनों point मुझे चाहिए integers that lies in the interior interior बोला है ठीक है आउट नहीं on नहीं interior of the triangle with vertices 00041 and 410 अब मैं पहले तो एक triangle अच्छे से draw करके आपको थोड़ा समझाने का try करता हूँ यहां पर एक सेकंट पहले नहीं page ले लेते हैं हम लो और फिर यहां से मैं shapes में जाके एक triangle लोंगा तो आपको थोड़ा अच्छे से clear होगा triangle available है यहां पर हाँ ठीक है राइट एंगल ट्राइंगल अरे ओके इस तरह सब्सक्राइंगल है यहां आप देखो राइट एंगल ट्राइंगल मैंने क्यों लिया क्योंकि मुझे क्लियली पता चल गया था यार पहले यह मुझे बोला है 0,0 फिर एक तो मुझे बोला था 4,1,0 तो मुझे पता चल गया कि राइट एंगल ट्राइंगल है अब दूसरी चीज दूसरी चीज क्या होगी कि भया इसके अंदर ही सारे पॉइंट्स होनी चाहिए वह तो हमें पता है चलो कोई नहीं तो उसके पहले मैं क्या करता हूं अगर नहीं पता चलता है तो आपके पास फॉर्मिला है यार y-1 is equal to m into x-x1 इसमें भी आप कोई भी एक पॉइंट ले लो इन दोनों में से कोई भी एक पॉइंट ले लो m क्या हो जाएगा आपका 0-41 divided by 41-0 मतलब की-1 आपका m हो जाएगा इसी तरह से आप यह equation आएगा आपका चीक है तो यह मुझे दिख रहा है कि x plus y is equal to 41 हमारा एक क्या बोलते हैं लाइन हो गया यह है यह लाइन हमें पता है कि यह है y is equal to 41 और यह लाइन है x is equal to 41 अब ध्या सब्सक्रान से समझना बिल्कूल गलबर नहीं होनी चाहिए अगर मैं पॉइंट लेता हूँ 1 x यहां पर x 1 होगा तो यह क्या हो जाएगा 40 थोड़ा और आगे जाता हूं तो क्या हो जाएगा 2,39 थोड़ा और आगे जाता हो यहां पर सपोज कि यहां पर लेता हूं तो सीक्स सिक्स लेता हूं मैं कह यहां चांहों उनुए 60〜 marc można गोन fiz़ Silk 1989 लेता हूं तो युवल्य ब्यायगा तो यई इतनी चीज तो क्लियर हुई होगी अब मैंने इस तरह से क्यों लिया है वह भी मैं आपको समझा देता हूं ठीक है मैं पहले भी बोल चुका हूं कि यह थोड़ा लॉजिकल क्वेशन है इसमें थोड़ा से दिमाग लगा नहीं कि आपको जुरूरत पड़ेगी कि आप देखो जीरो फोर वन है यहां पर कौन सा पॉइंट आएगा देखो यहां पर इसी वाले जगा पर यहां पर आएगा 0,40 ठीक है और यहां पर मुझे पता चला है कि यह है 1,40 ठीक है 0,40 बन कॉमा फॉइंट आएगा अब देखो तो 0,40 1,40 तो इसके बीच में तो कोई पॉइंट आएगा ही नहीं 0,40 1,40 कोई पॉइंट नहीं और दोनों तो उसके उपर लाए कर रहे हैं तो बात ही नहीं है इसी तरह से यहां पर और पॉइंट आएगा पॉइंट उसके पॉइंट आएगा तो यहां पर आएगा जे चाथ कितने कितने पॉइंट की तक जाएंगे हम लोग 40 तक 40,1 है ठीक है तो यहां कौन सा point आएगा 0,1 0,1 और 40,1 उसके बीच में कितने points होंगे उसके बीच में होंगे 39 points तो यहां पे हम जाएंगे 39 तक तो इतने ही integer points हमें मिलेंगे तो यहां पे इन सबका addition करना है और यह तो सबको पता है इसका addition क्या से करना है ठीक है तो यह हो जाएगा first point पता है last point पता है number of digits पता है तो यह हो जाएगा n by 2 into a plus l ठीक है यह तो sequence series वारा formula है n by 2 a plus 1 अगर first or last time पता है तो तो यह क्या हो जाएगा 39 by 2 into 1 plus 39 is equal to 780 which is my correct answer कौन सा है हमार option 780 option number 4 ठीक है I hope सबको यह भी समझ माया होगा ओके तो हमारा जो fourth number का question है अभी हम वह देख रहे है कि the number of common tangents to the circle x square plus y square minus 4x minus 6y minus 12 is equal to 0 and x square plus y square plus 6s plus 18y plus 26 is equal to 0 is what number of common tangent पूछा है तो इसकी theory बहुत simple है कि जब भी आपको number of common tangent चाहिए तब आपको यह चीज़ find करने ही रहती है कि circle कैसे behave कर रहा है या तो वह externally touch कर रहा है minus 6y minus 12 is equal to 0 अगर मैं इसको compare करूं standard equations है तो g हो जाएगा मेरा 2 और f हो जाएगा मेरा 3 और c हो जाएगा मेरा minus 12 तो यहां से center मेरा center क्या हो जाएगा center हो जाएगा 2,3 ठीक है actually हाँ center हो जाएगा मेरा 2,3 x square plus y square के साथ हम 2g x के साथ अगर compare करते है तो यह minus 2 आएगा और center minus g minus f वो सबको पता है चीक है तो 2,3 आजएगा ultimately यहां से भी हम देख सकते है radius हो जाएगा square root of g square plus f square minus c सबको पता है यह भी तो यहां से यह हो जाएगा 4,9 और minus minus plus 12 तो यह हो जाएगा 5 correct यह मुझे मिल गया center और यह मुझे मिल गया radius यह फस्त की बात है second का देख लेते हैं second में मुझे बोला है x square plus y square plus 6x plus 18y plus 26 is equal to 0 आगें यहां से center क्या हो जाएगा आप बताओ center हो जाएगा यहां पर यह हो जाएगा minus 3 minus 9 correct और radius इसके लिए क्या हो जाएगा square root of g square g square मतलब की 9 plus 81 minus 26 तो यह हो जाएगा 981 90 64 64 मतलब की 8 अब मुझे मिल गया c1 यह इसको c2 बोल देता हूं इसको r2 बोल देता हूं और इसको बोल देता हूं मैं c1 इसको मैं बोल देता हूं अब मैं find करता हूं हमारा common method c1 c2 c1 c2 का distance find करता हूं तो क्या होता है देखो square root of c1 क्या था c1 यह पर लिख लेता हूं मैं c1 था मेरा 2,3 तो आसा नहीं होगा तो यह हो जाएगा 2 plus 3 whole square plus 3 plus 9 whole square मतलब की 5 square plus 12 square that is 5 12 13 13 आगया चाहिं तो मतलब c1 c2 13 आगया और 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 5 और टुरे तो आरवन प्लस आरटू भी क्या होगा आरवन प्लस आटू क्या होगा 5 प्लस 8 डेट इस अलसो थाटीन मतलब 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 कि कि C1 C2 is equal to R1 plus R2 इसका मतलब क्या है यह किसकी condition है वह यह देट मीन्स की सरकल कर ला है externally touch externally touch कर रहे हैं तभी यह possible है तो जब भी सरकल externally touch करते हैं तो कितने tangent मिलते हैं जिन लोगों को पता है पड़ा है उनको पता है कि तीन common tangent मिलते हैं तो हमारा correct answer हो जाएगा option number three number of tangents आजाएगे तीन नहीं पता है तो मैं यहां पर समझा देता हूं ठीक है अच्छे से मैं figure draw करके समझाओंगा तो थोड़ा आपको जाला समझ में आएगा shapes ले लेता हूं मैं यहां पर पहले तो तो अब इसको मैं move करता हूँ देखो यह मैंने करवा दिया अब आप खुछ से सोचो कि अ ओके चलो जस्ट सेकेंड हाँ यह होगे external जच अब आप खुछ से सोचो कि इसका center जो है first वाले का center क्या था यहां पर था ठीक है यह था C1 और यह था C2 अब इन दोनों के बीच का distance मतलब कि यह distance जिसको मैं पैंसे ही दिखा रहा हूं straight line लेके कर रहा हूं तो देखो यह वाला distance तो अगर यह distance मेरा क्या होगा अगर सीवन से टू इस इकवल टू आरवन आ टू आरवन क्या है यह यह अगर आ रहा है तो मतलब क्या है कि वह अब टीम कोमेंट टेंजेंट कैसे आएगे तो वह तो मैं ड्रॉ करके दिखाता हूं टेंजेंट के लिए मैं ब्ल्यू कलर लेता हूं तो एक टेंजेंट तो हमारे यह हो जाएगा ठीक है इस तरह से ठीक है यहां पर भी टेंजेंट करेगा आप समझ लेना और एक यह वाला हो जाएगा इसी तरह से यहां पर टेंजेंट करता हुआ ठीक है और तीसरा कहां पर आएगा तीसरा आएगा इस तरह से इस जगह से pass होता हुआ ठीक है यहाँ पर भी touch करके pass होता हुआ तीसरा tangent आएगा तो समझ रहे हो न आप मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ ओके हाँ perfect तो यह तीन tangent में रहा जाएगे तो क्या आएगा हमारा answer 3 is my correct answer हमारा correct answer क्या आजाएगा 3 I hope सबको यह चीज़ क्लियर होई होगी तीन common tangent मिलेंगे जब externally touch कर रहा होगा तो इससे आप से हमने answer लिख लिए ओके आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और ओके तो अब हम लेंगे हमारा आज का last question again a very good question यहाँ पर मुझे बोला है locus of the image समझना यहाँ पर image बोला है of point 2,3 in the line this is equal to 0 is what ठीक है मतलब की यहाँ पर k है तो अगर मैं की की value change करता जाओंगा तो मुझे बहुत सारी lines मिलेगी तो जो भी lines मिल रही है तो उन सबके respect में अगर मैं इसका local इसकी image निकालता हूँ ठीक है यहाँ पर आएगा तो इस तरह से यह जो points collect होगे इसका जो locus आएगा वो किस तरह से आता है वो मुझे पूछा गया है आयोप सबको समझ में आ रहा होगा कि क्या बोलना चाहा है यहाँ पर हमें locus find करने को बोला है image का तो पहले हम क्या करते हैं हम देखते हैं यार कि यह line जो यहाँ पर मुझे दी है क्या उसमें कोई common point है क्योंकि वो हमें देखना जरूर ही है हमें पता नहीं कि यह line एक ही line कौन सी है अगर मुझे ऐसा मिल जाए कि this is the line और यह 2,3 यहाँ पर है ठीक है मतलब कि यह line भी हो सकती है यह वाले line infinite line हो सकती है तो पहले मैं क्या करता हूँ मैं एक दो line generate करके एक point common find करता हूँ ठीक है कैसे अभी मैं आपको दिखाता हूँ देखो पहले मैं put करता हूँ let's put k is equal to 0 k is equal to 0 put करता हूँ मुझे एक line मिलेगी कौन से मिलेगी 2x minus 3y plus 4 is equal to 0 चलो let's put k is equal to 1 k is equal to 1 put करता हूँ तो मुझे मिलेगा यहाँ पर 1 हो जाएगा तो मुझे मिलेगा 3x minus 5y plus 7 is equal to 0 ठीक है अब मैं इन दोनों को solve करता हूँ तो अगर मैं इन दोनों को solve करूँगा तो क्या करना पड़ेगा मुझे this multiply by 3 and this multiply by 2 ठीक है सही है इसको multiply by 3 करूँगा और इसको multiply by 2 करता हूँ तो यह हो जाएगा 6x minus 9y plus 12 is equal to 0 यहाँ पर हो जाएगा 6x minus 10y plus 7 is equal to 0 यह हो जाएगा सोरी यहाँ पर क्या आएगा 14 आएगा 7 multiply by 2 होगा तो 14 आएगा ठीक है अब मैं एक दूसरे को sub stack कर देता हूँ this minus this करता हूँ तो यह क्या हो जाएगा 6x cancel हो जाएगा minus 9y minus minus plus y मतलब 10y और यहाँ पर आजाएगा minus 2 सामने जाके हो जाएगा 2 तो y is equal to मुझे मिल गया 2 इसी दरह से अगर y is equal to 2 मैं यहाँ पर put करता हूँ तो क्या हो जाएगा 6 उस साट जाएगा तो 2 तो x is equal to मुझे मल जाएगा 1 तो मतलब मुझे एक point मिल गया है 1,2 ठीक है 1,2 है जो इसी इसी line का common point है अब मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ आप के की value 5 ले लो 10 ले लो 100 ले लो 1000 ले लो आपका जो मनाए आप के की value ले लो ठीक है मैंने यहाँ 0 भर लिया है for simplicity आपका जो भी मनाए बोलो और आप जब intersection point find करोगे तो आपको यह intersection point definitely definitely मिलेगा कही ना कहीं तो यह intersection point मिलेगा मतलब की यह line का अगर आप कोई भी point ले रहे हो तो वो इसमें से तो pass हो गाई मतलब की यह क्या है पता है यह point है 1,2 यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ और इसमें से ही infinite line pass हो रही है अगर मैं cakey value change करता हूँ तो इस तरह से एक line मिलेगी मुझे ठीक है फिर एक line मुझे इस तरह से मिलेगी ठीक है फिर एक line मुझे इस तरह से मिलेगी जैसी जैसी मैं cakey value change करता जाओंगा मुझे line different different मिलती जाएगी ठीक है इसी तरह से मुझे एक ये line मिल जाएगी तो सारी केकी value change करने पर मुझे line मिलती जाएगी बहुत सारी ऐसी line infinite lines मुझे मिलेगी हर एक केकी different value पर लेगी ठीक है और एक line मुझे इस तरह से भी definitely मिलेगी जो horizontal होगी ठीक है तो I hope सबको clear हो जुका होगा कि ये 1,2 कैसे आय अब एक और चीज़ में समझाता हूँ आपको कि हमारा point जो है वो है 2,3 जिसका हमें image find करना है तो let's assume मैं उसको rate से दिखाता हूँ ये है 2,3 अब आप मुझे बताओ कि ये point तो हर एक line में आना ही आना है भाई तो इसका image अभी ये horizontal के हिसाब से यहाँ पे होगा उसको मैं अब बोलता हूँ एक को माई तो आप मुझे बताओ कि ये point जब हर एक जगा पर ये point fix ही आना है तो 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 ये जो distance है ये वाला जो मैं अभी mark कर रहा हूँ blue pen से ये distance और ये वाला distance जो मैं वार्क कर रहा हूँ green pen से ये distance ये हर बार सेम नहीं होगा क्या आप सोचो ठीक है ये distance और ये distance दोनों सेम ही होंगे क्योंकि ये एक दूसरे की image है अभी horizontal पर तो आपको दिख रहा है लेकिन आप सोचो कि जब ये point यहां पर होगा 2,3 with respect to suppose कि यहीं है 2,3 तो उसका image यहां पर आएगा तब भी ये सेम ही आएगा तो अब हमें सिर्फ distance formula से दोनों का distance compare करना पड़ेगा तो मैं क्या करता हूँ मैं simply दोनों का distance एक दूसरे के साथ compare कर लेता हूँ तो मुझे मेरा answer मिल जाएगा कैसे अब suppose कि इसको मैं बोल देता हूँ कुछ तो सही रहेगा let's say is PQ और R तो यहां पर मुझे पता चल गया कि PR is equal to QR तो PR क्या है PR है 2-1 का whole square plus 3-2 का whole square is equal to QR क्या है X-1 का whole square plus Y-2 का whole square तो यह क्या हो गया this will give me X-1 का whole square plus Y-2 का whole square is equal to क्या आएगा यहां पर 1 आजाएगा यहां पर 1 1 प्लस 1 2 ठीक है 2 तो मतलब कि यह क्या हो गया भया यह देखो यह generate क्या हुआ है this is nothing but a circle और उसका center क्या है center है 1,2 और radius क्या है radius है इसका 2 तू नहीं root 2 यहां पर R square होता है तो root 2 तो center 1,2 center 1,2 and radius root 2 ऐसा मुझे मिलेगा circle और भही होगा मेरी image का locust तो हमारा answer क्या होगा circle of radius root 2 option number 3 is my correct answer अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर दीजिए और bell icon ज़रूर से दबाजी दिए क्योंकि उससे क्या होगा कि आने वाले वीडियो की notification आपको मिलते रहेगी ठीक है आज का हमारा पहला question है यह वाला बहुत ही सुन्दर question ही है यहाँ पर बोला है the area of the region described by x, y y square less than or equal to 2x y greater than equal to 4x minus 1 मतलब कि दो चीज़े है एक है हमारे पास पैरा बोला और एक है हमारे पास straight line पहले तो एक graph अच्छे से draw करेंगे तो हमें एकदम clear picture समझ में आएगा area under the curve की जबी बात होती है तब हमारा graph draw करना बहुत ही जरूरी हो जाता है तो मैं यहाँ पर graph draw करूँगा पहले तो ठीक है ध्यान चे समझना ओके अब यहाँ पर देखो कि y square is equal to 2x है पहला तो ठीक है मतलब कि इस तरह से graph होगा इसका radius ही में बना रहा हूं यहाँ पर यह हो गया मेरा पहरा बोला vertex 00 ही होगा इसका ठीक है चलिए दूसरा है हमारा y is equal to 4x minus 1 तो यह कहां इसके को कहां इंट्रसेक करेगा यह एक्स एक्स को और y एक्स एक्स को तो उसके लिए x is equal to zero put करूंगा x zero put करूंगा तो y मुझे मिलेगा minus 1 ठीक है x zero put करने पर क्या मिलेगा y minus 1 तो यहाँ पर आए जाएगा x zero तो y minus 1 मतलब एक point मेरा आ जाएगा 0, minus 1 ठीक है और दूसरा point कौन सा आएगा दूसरा point मेरा आ जाएगा जब मैं y 0 रखता हूं तो y अगर 0 रखता हूं मैं ठीक है y अगर 0 रखता हूं तो y 0 पर 4x minus 1 तो वो हो जाएगा x is equal to 1 by 4 ठीक है y 0 तो यहाँ पर आएगा 1 by 4 something ठीक है तो यह हो जाएगा 1 by 4, 0 और यहाँ पर आ जाएगा वो वाला point 0, minus 1 ठीक है I hope सबको समझ में आए होगा अब इन दोरों में से pass होती हुई एक line draw करेंगे हम लोग इस तरह से इसको different colors दिखा था हूं तो थोड़ा जाधा समझ में आएगा ओके तो इन दोनों में से pass होती हुई यह मैंने line draw कर दी ठीक है ओके बहुत बढ़ी है तो हमें क्या बोला है यहाँ पर कि the area of the region described by this तो इसके बीच का जो area है वह हमें find करना है ठीक है एक्चुली एक्चुली हमें यह चेक करने की inequality चेक करने की जरूद भी नहीं है यहाँ पर क्यूंकि यहाँ पर हमें बोला ही गाया है कि इसके यहाँ पर यह इरिया find करना है तो पहले हमें यह दोनों point find करने पड़ेंगे एक यह वाला point और यह वाला point जहाँ पर दोनों intersect हो रहा है तो वह पहले हम find कर लेते हैं हमारा curve है y square is equal to 2x और दूसरा है y is equal to 4x minus 1 ठीक है तो यहाँ से मैं लेख सकता हूं क्या कि y square by 2 is equal to क्या हो जाएगा y square by 2 is equal to y plus 1 by 4 x को मैंने दोनों side equate किया है तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा 2y square minus y minus 1 is equal to 0 that means कि एक हो जाएगा 2y plus 1 and y minus 1 is equal to 0 तो y मिल जाएगा मुझे minus 1 by 2 और y मिल जाएगा मुझे 1 ठीक है तो minus 1 by 2 कहा आएगा ज्यान से समझ रहां यह आगा मेरा minus 1 by 2 और यह वाला point आगा मेरा 1 ठीक है अब बहुत ही last इसका जो case है वो मैं समझा रहा हूं देखो जहां से यहां यह dotted line जो मैं करता हूं अभी लेट से ब्लेक से करता हूं तो जाद समझ में आएगा यह ठीक है यह पूरे आ गया और उसके बाद में क्या करता हूं इसमें सेही मैं सब्सस्यक करुआंगा यह जो पैराля बॉला बना रहा यह पैरा nova कितना बनारा देखो यह यहां से जाएगा और इतना ठीक है घृथिक है इस अ करता हूं पैरा से बढला वाला तो मुझे जो यह मैंने shade किया है वो area मुझे मिल जाएगा मतलब कि मुझे क्या करना है line का area minus parabola का area between minus 1 by 2 to 1 यह हमारा solution हो गया ठीक है क्या करता हूँ मैं फिर से बता रहा हूँ तो जैसे मैंने आपको बताया कि यह जो line वाला area है ठीक है और अभी हम बात किस की कर रहे है ध्यान से दिखना है अभी हम बात कर रहे है with respect to y axis की तो यह जो line area बनाएगा यह उसमें से हम यह parabola वाला area subtract कर देंगे ठीक है कैसे होगा तो minus 1 by 2 to 1 x dy x dy मतलब dy क्यों लिखा मैंने क्योंकि y में value change जोरी है हम with respect to y ले रहे है पिस लिमने dy लिखा है चीक है x dy और उसमें भी क्या करना है line minus parabola तो minus 1 by 2 to 1 line का equation क्या था line के लिए x क्या था इसको मैं पहले लिख लेता हूँ x2 minus x1 थोड़ा समझ में आएगा चीक है तो line का क्या था line मतलब x2 है line क्या था हमारा y plus 1 by 4 minus यह हो जाएगा y square by 2 यहाँ पे dy बहुत ही simple तरीके से अगर आपको इतना पता चल गया तब आपका answer था है अब यहाँ से simplification है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा देखो y square by 2 plus y divided by 4 यहाँ पे आजएगा minus 1 by 2 से 1 है और minus y cube by 6 again minus 1 by 2 से 1 है ठीक है अब मैं पहले minus 1 अब पहले upper limit put करेंगे minus लिखने के बाद low limit calculation में mistake नहीं होनी चाहिए 1 put करूँगा तो यहाँ पे 1 by 2 plus 1 3 by 2 3 by 2 by 4 मतलब 3 by 8 फिर minus लिखने के बाद आएगा क्या है यहाँ पे minus 1 by 2 minus 1 by 2 का square मतलब की 1 by 4 1 by 4 by 2 1 by 8 फिर यहाँ पे minus 1 by 2 1 by 8 minus 1 by 2 by 4 मतलब की हो जाएगा 3 by 32 ठीक है और इसी तरह से यहाँ पे minus 3 by 32 अएगा ठीक है और यहाँ पे यह क्या हो गया minus तो है यहाँ पे यहाँ पे आजाएगा 1 by 6 और यहाँ पे 1 by 2 है 1 by 8 तो यह आपा आजया प्लस 1 by 48 चलिए ठीक है और अब इसको सिर्फ सिंप्लिफाई करना यह हो जाएगा 3 by 8 प्लस यहाँ पर हो गया 3 by 32 फिर माइनस लिखने के बाद 1 by 6 फिर माइनस लिखने के बाद 1 by 48 ठीक है नेक्स्क्रेशन की और ओके यहां पर बोलाएं अगीन इसक्वाइट इसक्वाइट इसक्रेशन में बोलूंगा लग ओ बीदव एक्स एक्स पर टू परणा निक्यो बी एक्स क्योंगे एक्सक्राइग तो यह हो गया और x-axis y-axis major x-axis y-axis होगा तो यह आएगा मेरा इस तरह से ठीक है चलिए और मुझे बोला गया है कि वर्टेक्स है ओ और कोई क्यू पॉइंट हमें बोला है ठीक है अब आगे पड़ते हैं इस पॉइंट पी डिवाइड दा लाइन सेग्मेंट ओक्यू इंटर्नली इन रेशिओ 1-2-3 देन दे लोकस ऑफ पी इस वड़ देखिये अब इस तरह से तरह-स पर टेक है अब ओंचू जो है वह और कुग को दिवाइड कर रहे है वन सेग्मेंट ओक्यू करते हैं इस तरह स से पॉइंट पी यह आगे मेरा पॉइंट पी वो डिवाइड कर रहा है वन एस टू थी में अब इसको सॉल्ड करने के हमारे पास दो से तीन मेथड्स है ठीक है पहला मेथड की ओ तो हमें पता है 0,0 है इसको मैं ले लूँ आलफा कोमा बीटा और जो हमारा लाइन इसको डिवाइड करते हैं वो वाला वो एक फॉर्मिला यूज कर सकते हैं या फिर हम प्योर जियोमेट्रिकल तरीके से भी जा सकते हैं कैसे कि जो यह क्यू है क्यू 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 का हम अगर कोडिनेट्स अजूम कर रहे तो क्या होता है 280,80 स्क्वेर इसके तो क्यो क्या हो जाएगा 40,2t2 40,2t2 तो क्यों क्या है 40,2t2 चपयर आफ द्ध्यान से सोचो यह पूरा लाइन है यहाँ 00 यहांपे 40,2t2 टो मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इसको 4 पार्ट में डिवाइड करूं ऐस तरह से ज्यांसे देखना फर्स पार्ट सेकेंड पार्ट थर्ड पार्ड और फॉर्ड पार्ट ठीक है यह लूए तो चारों के चारों equal part होंगे तो मतलब कि यह जो क्यूं है यहां से third part यहां पह्यूं हिए गहां से समझ रहां Tना दूर है मतलब यहांसे इतना distance तो सिर्फ एक ही पाट होगा ओन्ली one part इतना distance होगा यह थोड़ा logical यह ए ठीक है अगर 2T square के मैं 4 part करूँ, तो वो हो जाता है T square by 2, तो आप मुझे बताओ, यहां से यह जो part है, यह point P, वो कितना है, एक ही part है, एक एक part, single part, मतलब कि P क्या है, actually मैं P है P, T square by 2, ठीक है, मैंने यह जो equation था, उसको 4 part में equally divide गया, मुझे पता था कि वो से 1 part है, तो यह हो जाए उसका multiply by 2, और यहां पर जो आता, उसका multiply by 2 करता, इस तरह से, तो P मुझे पता चल गया, T, T square by 2, अगर हमें यह पता चली गया, तो हमारा answer आ गया, कैसे, यह अभी मतलब P, पता चल गया है, क्या है, T, T square by 2, यह P पता चल गया, इसको मैं generalize equation जो हमारा है, H, K ले ले लेते है, तो यह हो गया, हमारा, H is equal to T, और K is equal to T square by 2, अगर आपको, जब locust find करना होते हैं, तब हम इस तरह साही compare करता है, यह क्या हो गया, H is equal to T है, तो यहां पर, मैं T put कर देता हूं, H put कर देता हूं, तो यह क्या हो जाएगा, H square by 2, मतलब कि, H square is equal to 2K, यह हमारा answer आ गया, simple, H square is equal to 2K, यहां पर question, X, Y में दिया है, मतलब H, H किया था हमार X coordinate, तो इसको मैं लिख सकता हूं, X square is equal to 2Y, simple, ठीक है, X square is equal to 2Y, option number 4 is my correct answer, I hope सबको यह question भी समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हमारे third question की और, यहां पर हमें बोला है, the distance of the point 102, okay, from the point of intersection of the line, this, and the plane, this, okay, okay, अच्छा question है, हमें बोला है कि distance find करना है, तो हमें distance formula पता है, square root of X1 minus X2 whole square plus Y1 minus Y2 whole square plus Z1 minus Z2 whole square, X1, Y1 और Z1 हमें पता है, X2, Y2, Z2 हमें find करना है, X2, Y2, Z2 हमें find करना है, X2, Y2, Z2 हमें बोला है कि यह line और यह plane का intersection point है, okay, तो अभी मैं draw करता हूं, एक plane, ठीक है, तो य यह मेरा हो गया, ध्यान से देखो, यह हो गया मेरा plane, ठीक है, okay, यह मेरा हो गया plane, और मुझे एक line बोली है, कहीं ना कहीं intersection तो होती होगी, मैं straight line draw कर लेता हूं, तो intersection पता चल जाएगा, तो इस तरह से intersect हो रही है, तो यहां कहीं पे वो बीच में intersect हो रहा है, ठीक है, यहा is equal to y plus 1 by 4 is equal to z minus 2 by 12, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, 2 minus 1, 2 plus lambda 3, 4 and 12, लिख सकता हूँ मैं इसे, तो यह हो जाएगा मेरा, 3 lambda plus 2, 4 lambda minus 1, 12 lambda plus 2, ठीक है, चलिए, यह clear हो गया, line का equation लिखा है मैंने, different form में, अब आप मुझे बताओ, यह x, यह y और यह z है, कोई एक specific lambda की value के लिए, यह plane का equation satisfy करेगा, तभी हम intersection point मिलेगा, हमें बोला है कि intersection point ने exist करता है, अगर exist कर रहा है, मतलब कि एक lambda की value हमें specific मिलेगी, तो मैं क्या करता हूँ, यह points यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है, मैं x minus y plus z, is equal to 16 में यह points रख देता हूँ, तो यह क्या ह हो जाएगा, यह था, 3 lambda plus 2, minus लिखने के बाद, 4 lambda minus 1, तो plus 1 हो जाएगा, और plus है, 12 lambda plus 2 is equal to 16, तो यहाँ से simplify करने से मुझे मिलता है, lambda is equal to 1, अगर lambda is equal to 1 मिल गया है, तो यहाँ पर बोलो क्या हो जाएगा, if lambda is equal to 1, तो point क्या हो जाएगा, point of intersection, यह हो जाएगा 5, यह हो जाए मुझे बताओ, मेरे पास 2 points available है, एक point है 1, 0, 2, दूसरा point है 5, 3, 14, तो square root of x2 minus x1 मतलब की 5 minus 1 whole square plus 3 minus 0 ka whole square plus 14 minus 2 ka whole square, तो यह मुझे देगा square root of 16, 9, 14 is equal to square root of 169 which is equal to 13, I hope सबको समाझ में आओगा, this is my final answer, easy question था है, comparison में, option number 4 is my correct answer, ठीक है, आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और, next question, ओके, यहाँ पर again coordinate geometry questions बहुत आते हैं, इसे लिए मैं सबको request करता हूँ कि हमारी rank booster series उसमें जाके ठीक ही, उसमें काफी सारी videos मैंने बनाया हुए, यहाँ पर बोला है, the equation of the plane containing the line, this two, and parallel to this plane, बहुत ही सुन्दर question नहीं, इस तरह का question भी मैंने करवाया हुआ है, question series की बात कर रहा हूँ, जब भी हमें ऐसा बोला होता है कि दो line को contain कर रहा है, मतलब वो generalized formula, अगर हमारे पास line A है, और एक line B है, दोनों को contain करता हुआ plane अगर हमें find करना होता है, तो हम लिखते हैं उसे, A plus lambda B is equal to 0, यह हमारे एकदम basic तरीका है, equation find करने का, और उसमें हम lambda की specific value find करते हैं, क्योंकि एक specific के लिए वो दोनों line contain करेगा, ठीक है, तो यह हमारे पास क्या है, यह हमारे पास first equation है, 2X minus 5Y plus Z minus 3 plus lambda लिखने के बाद, X plus Y plus 4Z minus 5 is equal to 0, अब इसको मैं simplify करता हूँ, X, Y, Z और constant term अलग-अलग लिख लिएता हूँ, यह क्या हो जाएगा, X हो जाएगा मेरा lambda plus 2 आजाएगा साथ में, Y के साथ आजाएगा lambda minus 5, Z के साथ आजाएगा 4 lambda plus 1, और constant term है मेरा, minus 3 minus 5 lambda is equal to 0, simple as that, अब मुझे क्या बोला है, यह जो plane मनेगा, यह वाले equation, plane का, यह equation, यह जो plane है, अब आप मुझे बताओ, जब दो plane एक दूसरे का parallel होते हैं, तब उनका जो perpendicular है, उसका, उसकी direction का ratio सेम होता है, ठीक है, मतलब की, उसका perpendicular direction सेम होती है, जैसे कि या तो एक direction है 1, 2, 3, तो दूसरे की direction भी होगी 1, 2, 3, और हो सकती है, 2, 4, and 6, और हो सकती है, 3, 6, और 9, मतलब की, parallel होगी, यहाँ से 2 common निकाल के, ultimately यही आएगा, मतलब की, जो ratios होंगे, directions के वो सेम होगे, तो यहाँ पे, आप मुझे बताओ, यह जो हमारा equation हमने generate किया है, उसमें, direction क्या है, उसमें direction है, lambda प्लस 2, lambda माइनस 5, और 4 lambda प्लस 1, सबको पता है, x, y, z के coordinates ही हमारे directions होता है, और आगे वाला जो plane था, यह वाला plane, उसमें directions क्या थे, 1, 3, 6, उसमें क्या थे, 1, 3, 6, तो दोनों की ratios कैसे होने चाहिए, same, ratios का मतलब क्या है, lambda प्लस 2 बाइ 1, is equal to lambda माइनस 5 बाइ 3, is equal to 4 lambda प्लस 1 बाइ 6, यह तीनों की तीनों value सेम होनी चाहिए, ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, दो दो को compare करता हूँ, इस दोनों को और फिर इन दोनों को, ऐसा क्यों करना है, ऐसा भी हो सकता है कई बार, कि lambda की value मिले ही ना, same value मिले की तभी हमारा answer आएगा, same value नहीं मिलते ही है, तो ऐसा लिख देना है कि यह possible नहीं है, पहले इन दोनों को compare करता हूँ, यह क्या है, lambda प्लस 2 बाइ 1 is equal to lambda माइनस 5 बाइ 3, तो यह हो जाएगा 3 lambda प्लस 6 is equal to lambda माइनस 5, तो यह हो जाएगा 2 lambda, 2 lambda is equal to minus 11, lambda is equal to minus 11 by 2, दूसरा दो compare करता हूँ, तो वो है lambda minus 5 by 3 is equal to 4 lambda plus 1 by 6, तो यह हो जाएगा 6 lambda minus 30 is equal to 20 lambda plus 5, sorry यहाँ पर 3 है, तो यह हो जाएगा 12 lambda, 12 lambda plus 3, तो यह दे देगा मुझे, again lambda is equal to यहाँ पर आजाएगा minus 11 by 2, मतलब कि lambda की एक specific value आ रही है, lambda is equal to minus 11 by 2, हमारा answer आ गया, यह जो lambda की value आ यह है, उसको मैं हमारी equation में put कर देता हूँ, हमारे equation कौन सा था, हमारे equation जो lambda वाला generate किया था हमने, this equation, इस equation में सिर्फ lambda की जगा मैं put करूँगा minus 11 by 2, तो मेरा answer मुझे मिल जाएगा, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, 2x minus 5y plus z minus 3 plus minus 11 by 2 actually, तो minus 11 by 2 into क्या आ जाएगा, x plus y plus 4z minus 5 is equal to 0, और यहाँ से अगर मैं simplify करता हूँ, तो मुझे answer मिलता है, x plus 3y plus 6z minus 7 is equal to 0, this is my final answer, I hope सबको यह चीज समझ में आई होगी, ठीक है, बहुत ही एच्छा question था है, x plus y plus 6z is equal to 7, मतलब option number 3 is my correct answer, आगे बढ़ते हैं हमारे आज के last question, जो है 5th number का उसकी और, देखो, यह question भी एक्चुली थोड़ा basic है, लेकर जिम्पल है, वेक्टर स्वाला है, यहाँ पर हमें बोला है, ABC, be the 3 non-zero vectors, मतलब कि किसी का भी mode है, mode A, mode B, mode C, 0 नहीं है, non-zero है, मतलब कि mode A not equal to 0, mode B not equal to 0, and mode C not equal to 0, such that no two of them are collinear, कोई दो collinear भी नहीं है, अगर collinear होते, तो उनका cross product, क्या हो जाता, 0 हो जाता, लेकिन collinear भी नहीं है, and A cross B cross C, is equal to 1 by 3, mode B into mode C into A vector, if theta is between the angle B and C, B और C के बीच का angle theta है, ध्यान रखना भीया, B और C के बीच का angle क्या है, theta, then A, value of sin theta, then A value of, actually A नहीं है, then A value of sin theta, sorry, English का यह है, तो हमाँ ultimately sin theta की value find करनी है, ठीक है, देखिए, थोड़ा सा सोचेंगे, तो बहुत easy question है, A cross B cross C, इस तरह से दिया है, is equal to 1 by 3, B C, mode लिखो या, ठीक है, लिख ला तो हमाँ, into A, इस तरह से है, ठीक है, अब इसको हमें पता है, इसको हम कैसे लिख सकते है, अगर तीन product इस तरह से cross product है, तो हमें इसको लिख सकते है, A dot C, into B minus B dot C into A, is equal to, यहाँ पर है, 1 by 3, B C, A minus, ठीक है, कुछ नहीं है, आपके, अब ध्यान से समाजना, अब यहाँ पर मुझे, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा मुझे comparison करना है, अब यहाँ पर देखो, का यहाँ पर आप को A vector दिख रहा है, यहाँ पर मुझे एक शब्क्रेटर दिख रहा है, यहाँ फर मुझे, muitos B, C दिख रहा है, ध्यां से समझना, ध्यां से विल्कुल समझना, यहाँ पर मुझे तो इसको लिख सकता हूं, वी ती को देटा, ठीक है, लेकिन, simultaneously यहाँ पर देखो, यह वाला term यहाँ पर नहीं है, मतलब कि क्या हो जाएगा, यह वाला term यहाँ पर नहीं है, यह वाला term यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर यह 0 मैं count कर लेता हूँ, मतलब कि a.c, क्या हो जाएगा 0, अगर a.c 0 है, तो जहां से समझ रहा, a.c 0 है, तो either this possible यह तो होगा ही होगा a.c0 हो जाएगा हमारा और एक हमारा हो जाएगा यहाँ से अगर मैं compare करता हूँ तो यहाँ से compare करता हूँ तो क्या हो जाएगा देखो यहाँ से हो जाएगा bc cos theta is equal to 1 by 3 bc ठीक है 1 by 3 bc क्योंकि यह mode है यहाँ पे भी mode ही आता है actually mode bc, mode b, mode c, cos theta तो यह दोन एक दूसरे को cancel कर देता है और यहाँ पे minus sin b था ठीक है minus bc था तो यहाँ पे आ जाएगा cos theta is equal to minus 1 by 3 अगर cos theta minus 1 by 3 है तो sin theta क्या हो जाएगा sin theta हो जाएगा square root of 1 minus 1 by 9 is equal to 8 by 9 2 root 2 by 3 2 root 2 by 3 तो 2 root 2 by 3 is my correct answer sin theta 2 root 2 by 3 is my correct answer I hope सबकों यह चीज समझ में आई होगी ठीक है फिर सब बता रहा हूँ बहुत ही important question ही है थोड़ा सा ध्यान से समझने की जरूवत है यहाँ पे आपको 2 root 2 by 3 और sin theta फिर सब बता दे रहा हूँ मैं आपको वो क्या हो जाएगा बाट आप वैसी चीज़ है वो हो जाएगा 0 और हमें यहाँ पे यह वेक्टर दिख रहा है यहाँ भी यह है तो minus b.c is equal to 1 by 3 bc हो जाएगा minus b.c यह dot product है और यह 1 by 3 b.c है b.c को हम कैसे लिख सकते हैं bc cost theta और that is equal to 1 by 3 bc थाई तो हमने एक दूसरे को compare किया और हमारा answer आ गया है बहुत जादा इसमें सोचने की ज़रोथ नहीं है कई बार क्या होता है कि बच्चे थोड़ा जादा ही सोचते हैं कि यह किस तरह से solve होगा यह सिर्फ एक simple comparison था इस तरह से हमारा final answer आ जाएगा 2 root 2 by 3 option number 1 2 root 2 by 3 is my correct answer I hope सब को यह चीज से पहला question है हमें यहाँ पर बोला है if 12 identical balls 12 ball है total to be placed in 3 identical boxes ठीक है तो आप सोचो कि एक ball कहीं भी कोई भी एक box में place होगा तो उसकी probability क्या हो जाएगी 1 by 3 ठीक है box में place होने की probability success probability हो जाएगी 1 by 3 और failure की probability हो जाएगी 2 by 3 then the probability that one of the boxes contain exactly 3 balls तो मतलब हमें यहाँ पर ऐसा बोला गया है कि हमें एक चीज पता है कि success की probability है 1 by 3 failure की probability है 2 by 3 और हमें कितने balls चाहिए 3 balls चाहिए out of 12 12 balls तो हमें पता है कि यह तो binomial distribution है तो binomial distribution का formula हम यहाँ पर इस्तमाल करेंगे मतलब की P of X is equal to NCR P to the power R Q to the power N minus R simple as that X हमें चाहिए 3 N हमें दिया है 12 into 1 by 3 यहाँ पर आजाएगा 3 Q मतलब की 2 by 3 12 minus 3 मतलब की 9 यह हो गया तो यहाँ पर यह हो जाएगा 12 12 into 11 into 10 divided by 6 यहाँ पर हो जाएगा यह 2 to the power 9 divided by 3 to the power 9 plus 3 मतलब की 12 अगर इसको simplify करता हूँ तो मुझे मिल जाएगा 55 by 3 2 by 3 11 यह मेरा final answer आगया चीक है बहुत ही easy question सबसे easy question में बोलूँगा इस paper का आप इसका मान सकते हो option number 1 correct answer आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और बहुत ही अच्छा question ही है अगें a very simple question यहाँ पर हमें बोला है the mean observation the mean of the data comprising of 16 observation is 16 मतलब की कोई एक 16 data है a1 plus a2 plus a3 plus up to up to up to plus a 15 plus a16 16 16 data है उसका mean is equal to 16 है यह तो हमें पता है ना की total sum divided by number of observation is equal to mean तो मैंने वही लिखा है 16 data है 16 observation है और उसका mean भी क्या है 16 if one of the observation valued 16 is deleted मतलब की इसमें से कोई observation 16 है मतलब की let's say कि मैं last वाला ही इसको 16 मान लेता हूँ तो यह क्या है यह है 16 ओके is deleted मतलब उसको remove कर देना है and three new observations valued 3, 4, 5 are added to the data इसको मैं equation लेता हूँ अब मैं इसको subset कर दूँगा और इसकी जगा 3, 4, 5 को add करूँगा तो मुझे नाया mean क्या है वो पूछा है बहुत easy question है यह अब देखो अब हमें पूछा क्या है यह हमें पता चल गया हमें पूछा क्या है कि मैंने 16 को remove कर दिया तो बचा क्या आप मुझे बताओ 16 remove किया तो बचा क्या A1 से A15 तो A1 से A15 plus add कितना किया मैंने 3, 4, 5 तो यह कितने observations हो काई total 1, 2, 3 up to 15 मतलब 15, 16, 17, 18 observation तो इसका मुझे answer चाहिए मुझे इसकी value find करनी है simple as that अब आप मुझे बताओ इसकी value क्या है इसकी value मतलब कि A1 से A15 की value हमें find करनी है 3, 4, 5 तो यह 12 हो जाएगा तो 3, 4, 5 मैं लिख देता हूँ 12 अब आप मुझे बताओ A1 से A15 की value क्या है वो मुझे यहां से मिलेगा A1 से A15 की value मुझे यहां से मिलेगा A1 से A15 मुझे चाहिए तो यह 16 मैं यहां पर multiply करूँगा minus मैं 16 कर दूँगा तो मुझे A1 से A15 मिल जाएगा मतलब की क्या हो जाएगा 16 square minus 16 क्यासे किया मैंने यहां इसको multiply किया 16 square minus 16 किया तो यह 1 से A15 मिल गया divided by 18 यह मेरा answer आ जाएगा यह है 2, 5, 6 यह है 4 यह है 18 तो यह हो जाएगा 14 14 is my correct answer कौन साइ option 4 बहुती easy question next question पर आके बढ़ते हैं यह वाला question again quite simple question मैं बोलूँगा ज्यादा इसमें सोचने की जरूवत नहीं है आपको if the angles of the elevation of the top of the tower from 3 co-linear points 3 co-linear points co-linear word को मैं highlight करना ही पड़ेगा मुझे 3 co-linear points यहां पर बोला है ABC on a line leading to the food of the tower are 30, 45, 60 then the ratio of AB jam BC इसको मुझे figure अच्छे से draw करके ही समझाना पड़ेगा next page ले लेता हूँ मैं figure पहले हम draw करते है यहाँ पर हमें बोला एक tower है ओके और यहाँ पर foot पर एक co-linear हमें points भी दिये हुए है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है इसको थोड़ा यहाँ से extend कर देते हैं यह हो गया अब यहाँ पर मुझे बोला है कि एक तीनो points co-linear है एक point है मेरा A एक है point मेरा B और एक है point मेरा C ठीक है A, B, C मुझे बोला है और respective angle कितना दिया है A के लिए है 30, 45 और 60 सोचना आप मैंने यहाँ पर क्यों लिया है क्योंकि आप सोचो 30 angle बोला है 30 angle मतलब कि minimum angle चाहिए तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है तो यहाँ से अगर मैं connect करूँगा तो यह सबसे कम angle बनाएगा फिर अगर मैं थोड़ा जितने जैसे जैसे पास चला जाता हूँ उतना angle बड़ा होता जाता है और अगर उसके foot पर आके ही मैं देखूँगा तो मुझे कितना angle देखेगा 90 का angle देखेगा उसके foot पर मतलब कि समझा देता हूँ यहाँ पर इस जगा पर अगर मैं आके देखता हूँ तो मुझे कौन सा angle देखता है तो मुझे देखता है 90 का angle ठीक है चलो कोई देखता है यहाँ तक तो सब clear है अब यह कितना है बताओ मुझे यह वाला angle मुझे दिया है 30 यह है 45 और यह है 60 ठीक है यह है यहाँ तक मुझे पता है इसको मैं बोल देता हूँ D let's say कि total height है suppose कि कुछ तो suppose करना पड़ेगा edge suppose कर लगते है अब मुझे बूला है AB jam BC मतलब AB divided by BC हमें find करने को बोला गया है ठीक है ओके कोई दिक्कत नहीं है अब देखो मुझे एक चीज़ यहाँ पर बता है कि 1030 क्या होगा बताओ 1030 क्या होगा 1030 is equal to edge upon AD 1030 is equal to edge upon AD that implies कि AD is equal to edge root 3 चलो कोई नहीं अब BD BD अब find करना पड़े है कि मुझे AB चाहिए AB क्या है मुझे यहाँ पर AB चाहिए AB क्या है AD minus BD तो BD के लिए भी find करता हूँ BD क्या होगा 1045 is equal to edge by BD 1040 क्या है 1 है edge is equal to BD यह भी पता चल गया और इसी तरह से CD भी find कर लेता हूँ तो 1060 is equal to क्या हो जाएगा H by यहाँ पर क्या है CD H by CD तो यह क्या हो जाएगा CD is equal to edge by root 3 10th हमें पता है 1060 होता है root 3 तो यह हो जाएगा H by root 3 तीन values हमें पता चल गई यहाँ से हमारा answer 2 minute में आ जाएगा हमें क्या find करना है हमें find करना है AB divided by AB jam AC के value हमें find जानी है AB मतलब कि मैं लिख सकता हूँ AD minus क्या लिख सकता हूँ देखते है AD minus BD और AC को में लिख सकता हूँ sorry मुझे BC find करना है AB divided by BC है कोई नहीं AB divided by BC है अब मुझे BC find करना है तो BC क्या है BC यह रहा ठीक है तो BC को मैं कैसे लिख पाऊँगा BC को में लिख पाऊँगा BD minus CD BD minus CD अब मुझे सारी की सारी value पता है यह है AD है मेरा क्या था AD है H root 3 BD है मेरा H H minus CD क्या है CD है H by root 3 और अगर मैं सब में से H cancel out करता हूँ तो यह मुझे देदेगा root 3 minus 1 upon 1 minus 1 by root 3 अगर हम root 3 को LCM लेते हैं तो ultimately यह आजाएगा मेरा 3 minus root 3 divided by root 3 minus 1 और अगर और मुझे simplify करना है क्योंकि यह answer दिया है answer नहीं दिया है यह नहीं दिया है single value चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा root 3 plus 1 के साथ multiply and divide करूँगा और simplify करूँगा तो मुझे answer मिल जाएगा root 3 इसका final answer इसका simplify करोगा आप तो answer root 3 आपका आ जाएगा root 3 jam 1 is my correct answer option number 1 I hope सबको समझ में आया होगा आगे बढ़ते हैं हमारे next question की और फिर से बहुत ही easy level का question है most probably यह जो last 5 question है वो सारे के सारे paper के 5 हमने जो 6 मतलब total कितना set हुए 6 set हुए उसमें से यह शाय तक सबसे easy वाला set है यहाँ पर बोला है 10 inverse of y is equal to 10 inverse of x plus 10 inverse of 2x upon 1 minus x square where more x less than 1 by root 3 more x less than 1 by root 3 then the value of y is equal to what थोड़ा समझेंगे यहाँ पर मुझे दिख रहा है 2x upon 1 minus x square 2x upon 1 minus x square इसको मैं लिख सकता हूँ x plus x upon 1 minus x into x this is nothing but this is nothing but किसका formula आई है यह है 10 inverse of x plus 10 inverse of x का formula है मतलब कि this is nothing but 2 10 inverse x यह जो पूरा है यह क्या है यह 2 10 inverse x है यह 2 10 inverse x है और मुझे 31 पता है कि यहाँ पर 10 inverse x है तो 10 inverse y क्या हो जाएगा 10 inverse y हो जाएगा 10 inverse x plus 2 10 inverse x that is 3 10 inverse x 10 inverse y is equal to 3 10 inverse of x यहां तक मुझे समझ में आ गया है ठीक है बहुत सिंपल है अब 3 10 inverse x उसको मैं कैसे लिख सकता हूँ 3 10 inverse x क्या हो जागा 3 10 inverse of 3 x minus x cube upon 1 minus 3 x square यह भी पता होना चाहिए आप सबको यह formula बहुत ही inverse का basic formula है अगर आपको by chance याद नहीं भी है आप क्या करो इसको आप एक function मान लो suppose कि इसको ही आप x मान लो और इसको y मान लो फिर x plus y वाला formula फिर से apply करो तो भी answer आपका same ही आना है कोई दिक्कत की बात नहीं है तो यह हो जाएगा सामने क्या है 10 inverse of y ही है और हमें बोला है कि x less than or equal to 1 by root 3 इसलिए यहां की इसी की वज़े से हमें condition दी हुई थी यह हम अच्छे से satisfy कर पाई इसलिए तो यह satisfy हमारी condition हो रही है यहां पर तो हम सामने सामने cancel कर सकते हैं तो y is equal to आ जाएगा 3x minus x cube upon 1 minus 3x so square ठीक है बहुत ही simple है यह है बहुत ही simple है आगे बढ़ते हैं कौन सा option कौन सा है पहले चेक कर लेते हैं वन अगीन easy question last question पर आगे बढ़ते हैं दीखे guys हर paper हम लोगों ने अब तक 13, 14 और 15 तीन paper देखें यह 15 का last question है और हर एक paper में last question हमारा mathematical reasoning का मिलता है mathematical reasoning में बहुत easy question आते हैं आपका एक mark मतलब की एक question सही होना तो बनता ही है इसमें बिल्कुल easy है इसमें सिर्फ आपको table बना रहा है और आपका answer आ जाएगा ठीक है मुझे क्या बोला है negation of this याव रखना negation of this यह भी under count है इसका पूरा negation मतलब की क्या होगा negation of this मतलब की negation S और negation R and negation S इस तरह से बोला है ठीक है यह negation word बुल मत जाना कई बच्चे सिर्फ इतना करके answer mark करते है वो गलत है इसका पूरे का negation बोला है कोई निए चलो अब हम करते हैं थोड़ा question आगे बढ़ते हैं तो क्या होगा देखिए बहुत सिंपल है एक टेबल बना लेता हूं मैं तो पहले आ जाएगा S और आ जाएगा R यहाँ पर हो जाएगा चिक है यहाँ पर हो जाएगा T T F F यहाँ पर आएगा T F T F यह सब को बता है अब मुझे next कौनसी चीज़ चाहिए बताओ next मुझे चाहिए negation S चली यहाँ पर negation नहीं है अब इसका मुझे बताओ T F का क्या होगा T F का होगा F T T है तो भी T होगा बाकी हर जगा हो जाएगा F हमको बता है अब मुझे क्या बोला है negation R and S हो गया अब negation S भी हमें करना पड़ेगा negation S हमें पता नहीं है तो negation S भी कर लेते है negation S मतलब कि इसका उल्टा F F T T ठीक है यहां का यह हो गया negation S अब उन दोनों के बीच में कौन सा operation है उन दोनों के बीच में है और और मतलब कि जब F F होगा तभी F आएगा यहां पर मैं लिख रहा हूँ इसको यह है negation S और negation R and S यह बाला तो इसमें क्या होगा जब F F होगा तभी वो F होगा उसके अलावा वो हो जाएगा T सबको बता है और operation सबको बता है और यह उसका पूरे का मुझे करना है negation तो negation of this hole तो यह क्या हो जाएगा बताओ यह क्या हो जाएगा इसका पूरा उल्टा मतलब कि T F F F T F F F तो यह हमारा final answer आगया है This is my final line अब मुझे सिर्फ यही चेक करना है कि इसमें से यह जो line है वो किसको match कर रही है option में से तो मेरा answer मुझे मिल जाएगा चिक है T F F कौनसे answer को match कर रहा है तो अगर आप check करोगे तो आपको दिखेगा कि S और R जो है option number fourth S and R और नहीं S and R उसको यह match कर रहा है कैसे S and R and operation होगा तभी T होगा वरना हर जगा आजाएगा F तो S and R को वो match कर रहा है कौन साथ correct हो गया हमारा fourth number option number four correct हो गया और इसी के साथ हमारा J double E means 2015 का paper solution खतम होता है J double E means exam की dates आ चुकी है most probably जब तक exam होगा तब तक अभी हमारे पास है 10-15 दिन उस तक मैं 16 का paper all solution मैं करवा पहूँगा क्योंकि हम अभी बहुत ज़्यादा कर रहे है live test series भी कर रहे है J double E advance का भी है लेकिन अभी मैं सोच रहा हूँ सब बंद करके trigonometry का भी मैं full course करवा रहा था वो भी अभी मैं थोड़ा pause करूँगा उस पर मैं ज़्यादा focus करूँगा J double E means के previous test question पर अभी हम test series दे रहे है और PDFs दे रहे है उस पर यह last के थोड़े दिन है तो उसमें ज़्यादा हम मैनत कर लेते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो that's it for this video guys मैं जितने भी 6 पार्ट थे उन सब को मिला के एक पूरा J double E means 15 का solution भी upload कर दूँगा so thank you for watching this video वीडियो पसंदा तो लाइक करतीजे share कर दियो comment करना ना भूले अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें हमारे email address road2i828gmail.com पे email भी कर सकते हैं चलिए मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए धन्यवाद